वंदे मातरम, भारत माता की जय, जय हिंदू राष्ट्र। मेरे प्यारे सभी भाई और बहनों, यदि भारत का प्रत्येक एक हिंदू परिवार सिर्फ एक छूटे हुए, बिछड़े हुए, हमसे टूट गए, अपने रीति रिवाजों को भूल गए, उन बिछड़े लोगों को अगर गले लगा लेता है, उनकी घर वापसी करा देता है, तो भारत की समस्या का सभी मूल से नाश होगा और भारत एक सुख, शांति और वैभवशाली देश बन पाएगा। इसलिए मैं सभी भाइयों बहनों से विनम्र निवेदन करता हूं कि इस हमारे मिशन घर वापसी अभियान में सहयोग करें। एक एक परिवार हिंदुओं का, एक एक परिवार की घर वापसी के लिए लगे। भारत माता की जय, जय हिंदू राष्ट्र।
वंदे मातरम, भारत माता की जय, जय हिंदू राष्ट्र। मेरे प्यारे सभी भाई और बहनों, मैं Swami Jitendranand सरस्वती आया आपके बीच और मैं आज घर वापसी अभियान के माध्यम से आपसे संवाद करने आया हूं और चाहता हूं कि यह संवाद घर घर, जन जन के मन मन तक पहुंचे। यदि आप तक मेरी वॉइस सही से पहुंच रही है, यदि आप तक मेरा वीडियो विजुअल सही से पहुंच रहे हैं, तो आप कृपया करके मुझे यहाँ बताएं कमेंट्स में जय हिंदू राष्ट्र लिख करके कि हाँ गुरुजी आपकी आवाज़ आ रही है और आपका विजुअल भी सही से दिख रहा है। हमारे साथ जुड़े मनोहर भाई ने यहाँ पर बहुत बड़ा सौ रुपए का सहयोग दिया, उनका बहुत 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 आभार है। आप सभी लोगों से विनम्र निवेदन, अधिक से अधिक संख्या में शेयर करते चले जाएं, क्योंकि आज शकील और उसके साथ उसके परिवार के 35 सदस्य, 35 मेंबर घर वापसी कर रहे हैं और इन्हें शीघ्र ही हम वहां से ला करके, गंदगी से उठा करके, कचरे के ढेर से उठा करके इन्हें पावन और पवित्र एक ऐसी महान मानवता वाली परंपरा से जोड़ने वाले हैं। इसके लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत आभार। आप सभी की वजह से ये सब हो पा रहा है। इतनी बड़ी संख्या में आज मुस्लिम भाई और बहन जो कभी घर डर में, घबराहट में, लोभ में, लालच में कबूल कर लिए थे मजहब को, अरबी पंथ को, अरबी संप्रदाय को, आज वो मजहबी लोग, सांप्रदायिक लोग आज अपने पुरातन को, सनातन को पहचान करके फिर से घर वापसी कर रहे हैं। मेरा एक ही उद्देश्य, सबका घर वापसी। हमारा एक ही उद्देश्य, सबका घर वापसी। सब घर में रहे ना, जब रहते हम एक घर में हैं तो मन भी मिलेंगे, सब कुछ मिलेगा, फिर विचार भी मिलेंगे। यही बस मेरा कहना है। हम एक घर में रहते हुए अलग-अलग विचारों वाले ना बन करके रहे, एक विचारों वाले होकर के रहे।
और आप सभी लोगों से विनम्र निवेदन है, अधिक से अधिक संख्या में <coughs> शेयर करते चले जाएँ। मैं शकील भाई को जोड़ना चाहूँगा। जी शकील भाई, अगर आप तक आवाज आ रही तो कृपया करके हमें बताएँ। जी शकील भाई, आप, आप अगर जुड़ गए हैं और आपका कोई टेक्निकली प्रॉब्लम नहीं है तो तुरंत कृपया करके जुड़े।
आवाज आ रही है।
और शकील भाई लगता है हमारे बीच जुड़ गए। और शकील भाई, अ, मैं जानना चाहता हूँ कि आप का बहुत बहुत आभारी हूँ, इतनी बड़ी, अ, पूरा परिवार एक साथ, अ, चाचा ताए सब, सब लोग, आप लोग का परिवार, माँ बहन बेटियाँ बच्चियाँ सब घर वापसी कर रहे हैं, इसके पीछे क्या कारण है?
गुरुजी, मेरी अम्मी ने मुझे बताया था कि जिस व्यक्ति को अपन ने देखा नहीं उसकी विचारधाराओं पर क्यों चले। और सुबह मतलब सुबह हम लोगों का काम करने का, हम गरीब लोग हैं गुरुजी।
आपकी जी
हेलो,
जी जी बोलिए बोलिए शकील भाई, आप क्या वजह?
हम लोग गरीब लोग हैं गुरुजी, हम हमारे जी, हम लोग गरीब लोग हैं गुरुजी, हम लोग बताइए मस्जिद में जाके नमाज पढ़े या हमारा काम करें। लोग हमको ताने मारते हैं कि तू कैसा मुसलमान है कि टाइम से नमाज नहीं पढ़ता। गुरुजी, पेट की भूख, जब पेट की भूख सताती है तो कुछ नहीं दिखता है गुरुजी। तो और हिंदू धर्म में गुरुजी ये है कि सबको अच्छी अच्छी मत तालीम दी जाती है और अच्छे से रहना सिखाया जाता है, सब लोगों को प्यार करना सिखाया जाता है गुरुजी। इसलिए हम लोग घर वापसी कर रहे हैं गुरुजी।
मैंने आपने आपने बताया कि आपकी अम्मी के ऊपर बहुत अत्याचार हुए, जिससे वो बचपन से ही बहुत पीड़ित थी, दुखी थी, लेकिन आ- आप लोगों के बड़े होने का वो इंतजार कर रही थी।
जी जी। जी गुरुजी।
ऐसी लगभग कितनी माँ बहन बेटियाँ होगी इस्लाम में जो इंतजार कर रही हैं कि उनके बच्चे बड़े हों और वो बच्चे समझदार हो जाएँ।
जी। जी।
तो आपकी अम्मी को मैं, आपकी माँ को मैं प्रणा- प्रणाम करता हूँ कि इतना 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 मैं सभी साथियों से ये कहना चाहता हूँ कि एक माँ ने संकल्प लिया, एक उस इस शकील की अम्मी ने संकल्प लिया था बचपन में, वो बताती है मुझे बात हुआ तो कि स्वामी जी जब मौलवी ने मेरे साथ पहली बार मदरसे में छेड़खानी करी, मैंने अपने घर में आकर के कहा तो मुझे कहा गया कि तू सिपारा पढ़ने में कमजोर है बेटा, मौलवी जी ने हमें बताया, और इसलिए तो उनके ऊपर एक एलिगेशन लगा रही है झूठे झूठे।
जी।
और तभी उस, इसकी अम्मी ने सोच लिया था कि अब मुझे इस मजहब में तो नहीं रहना है, लेकिन क्या करती, बचपन में ही निकाह तय कर दिए, छोटी छोटी बच्चियों का विवाह कर दिया जाता। सभी को पता है कि कुप्रथा कुरीति और पाखंड अंधविश्वास दकियानुसी सोच में घिरा हुआ ये संप्रदाय है, और उसकी वजह से इनकी अम्मी का बचपन में ही निकाह तय कर दिया और छोटी सी उम्र में बच्चे पैदा करवा करके और लाइन लगा दी गई बच्चों की। और आज जब बच्चों बड़े हो गए और बहुत दुखी स्थिति में, उनमें से कुछ बच्चों ने जब संपर्क किया, अपनी विचारधारा के लोगों से मिले जुले, तब जाकर के तो जी, तब जाकर के ये सब लोग अब अब घर वापसी की राह पर आ चुके हैं। मैं इस, जल्दी हमारे शक, शकील भाई हमारे साथ जुड़ जाएँगे और वहाँ नेटवर्क बहुत, क्योंकि बहुत दरिद्र स्थिति में, बहुत दरिद्र स्थिति में, ऐसी दरिद्र स्थिति में इस देश के लाखों मुसलमानों को रखा गया है जानबूझ करके। सिर्फ किस लिए? इनसे पत्थर फिंकवाए जाते हैं, इनसे फिंकवाए जाते हैं पेट्रोल बम। ये सच्चाई बता रहा हूं मैं, मैं रिपोर्ट बताता भारत सरकार का कि मुसलमानों के यूथ बच्चों का इस्तेमाल किया जा रहा है भारत के अंदर अराजकता फैलाने के लिए। पीएफआई ने किसका इस्तेमाल किया आप सभी को पता है कि पीएफआई ने किसका इस्तेमाल किया और किस प्रकार से पीएफआई ने आ, इस्तेमाल किया है नौजवानों का। और ये लोग तो बच गए और हमारे साथ तो द डिवाइन जी जुड़े हैं। जी, द डिवाइन जी, आवाज आ रहा है डिवाइन जी को? जी, मैं यहाँ पर लिंक दे देता हूँ ताकि हमारे जो भी साथी यहाँ जुड़ना चाहते हैं। और भगवा मेरी शान जी का बहुत आभारी हूँ, जसविंदर भाई का बहुत आभारी हूँ, मैं सभी साथियों का बहुत बहुत आभारी हूँ कि इतनी बड़ी संख्या में आप यहाँ उपस्थित हुए हैं। यहाँ पर मैं कंचन सिंह जी का बहुत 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 आभारी हूँ जो इस अभियान को बल प्रदान करते हैं। ऐसे सभी साथियों का बहुत आभारी हूँ। अभिषेक राज जी का बहुत आभारी हूँ। मेरा यही कहना है कि बहुत बड़ी संख्या में आज वे लोग घर वापसी के लिए आ रहे हैं जिनके पूर्वजों ने गलती किया था। आज हमारे अंकुश भाई देवर्षि जी, जिनका बहुत मैं आभारी हूँ, और, और भी कई साथी हैं, कई तो अलग-अलग हमारे साथ बुद्धिस्ट मॉन्क जुड़े हैं। जी, मैं बहुत आभारी हूँ बुद्धिस्ट मॉन्क जी का। जी जी, बुद्धिस्ट मॉन्क जी का मैं बहुत आभारी हृदय की गहराइयों से कि वे हमारे बीच आए, घर वापसी के इस अभियान में वे शामिल हुए। जी जी, बुद्धिस्ट मॉन्क जी।
हाँ सर मतलब मुझे और दो लोगों के बाद ले सकते हैं अभी मतलब थोड़ा बिजी हूँ।
हाँ जी।
हाँ, मतलब और मतलब कुछ देर बाद आऊँगा अभी मतलब थोड़ा बिजी हूँ। तो मैं थोड़ा बैक स्टेज हो जाता हूँ बाद में।
जी, बैक स्टेज आप हो जाइए। जी, हमारे साथ वैदिक विशाल आर्य जी हैं। जी जी, वैदिक विशाल आर्य जी।
हमारे साथ काफी बड़ी संख्या में साथी जुड़े, सभी से कहना चाहूँगा अधिक से अधिक संख्या में इसे लोगों तक पहुंचाएँ ताकि हमारी जो बातें हैं लोगों तक पहुँच जाएँ और हमारे सभी लोग इस विचारधारा को समझें, इस विचारधारा को जो हम जिस पर काम कर रहे हैं उसको समझ करके लोगों तक अधिक से अधिक पहुँचाने में हमारा सहायता करें। आप सभी का बहुत आभारी हूँ। शकील भाई का शायद नेटवर्क का पूरा खराब हो रहा है, इस कारण से वे जुड़ नहीं पा रहे हैं और कनेक्ट होते ही टूट रहे हैं, तो फिर हम उनका कोशिश कर रहे हैं। लेकिन तब तक के लिए मैं यही कहना चाहूँगा साथियों, ये कौन साथी जो सो रहे हैं, मैं उनसे भी कहना चाहूँगा कि थोड़ा जब भी हम लाइव में जुड़े कहीं पर तो <laughs> ऐसा ना सोचे कि हम यहाँ पर हमारे रमेश गांधी जी हैं, उनका बहुत आभारी हूँ मैं। मैं विपिन को दिन जी हमारे साथ मोमिन भाई जुड़े हैं। जी मोमिन भाई जी, आप आपका माइक म्यू अनम्यूट कर सकते जी।
जी हेलो, मेरी आवाज़ आ रही है?
जी बहुत अच्छे से आ रही। जी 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 मोमिन भाई
जी अभी आप बोल रहे थे हम आप हम ना ये कोई मिशन चालू करे हैं, उसमें ज़्यादा ज़्यादा शेयर करिए। क्या मिशन चालू करें आप?
क्या मतलब?
अभी आपने बोला ना हमने जो मिशन चालू करे उसमें हमारा योगदान दीजिए, यही कुछ बोला है, शेयर करिए वीडियो को।
नहीं, यहाँ तो घर वापसी का बात चल रहा है। आप मोमिन है, अजीम अजीज भाई, तो मुझे लगा कि आ, आपको घर वापसी करना है शायद, तो वो देखो कट गए शायद किसी कारण से।
स्लाइड।
तो मेरा यही कहना है कि मैं सभी मुस्लिम भाइयों से भी कहना चाहता हूँ कि ये लड़ाई की बात नहीं है, झगड़े की बात नहीं, ये ये कोई आ, किसी को परेशान करने की, किसी को हर्ट करने की बात नहीं है। जी यहाँ भारती इन जी ने लिखा है घर वापसी, ये घर वापसी है। अब योगदान क्या, हम तुम्हारा मदद करने वाले, योगदान तो तुम लोग क्या देंगे, तुम्हारा योगदान तो <laughs> लेकर के खुद वो परेशान है जिन्होंने क्या कहें, वाह रे खुदा वाह रे तेरी खुदाई, पाकिस्तान में बड़े बड़ी तूने लाइन लगाई। ये देखा हमने आँखों से, भीख मांग रहे वहाँ पर चाइनीज लोग। <coughs> हमारे साथ ब्रह्मचारी,
हमारे साथ ब्रह्मचारी।
<coughs> ये यूट्यूब बंद करिए आपका।
ये यूट्यूब बंद करिए आपका।
जी, तो जिस प्रकार से हमारे साथ जी शकील भाई हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शकील भाई, यह बताइए, यहाँ पर बहुत सारे मुस्लिमों का प्रश्न है, उनका कहना है कि शकील जो है, यह लोग पैसे लेकर के, यह लोग गरीब हैं तो लालच में घर वापसी कर रहे हैं और इनका इनका माँ बहनों का, इनके पूरे परिवार का कोई मजहब से लेना देना नहीं है। यह सारे लोग आ, काफिर हैं, मुशरिक हैं, मुर्तद हैं।
गुरुजी ये अब तो वो लोग ऐसा बोलेंगे ही ना, क्योंकि हम लोगों को समझ आ गया है कि क्या करना चाहिए अच्छे संस्कृति के लिए, अच्छे अच्छे कार्य करने के लिए गुरुजी, क्योंकि हमें सेवा करना है, हमें नरक में नहीं जाना। और जिस जिसे ये शहादत बोलते हैं वो मेरे लिए कुत्ते की मौत मरना है।
बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी बात शकील भाई ने यहाँ पर बताई है कि शहादत जैसी कोई चीज नहीं होती है और ये बहुत बड़ी बात कह दी। आज मुल्लाओं को सोचना होगा कि इस देश का वो आम मुसलमान का बच्चा जिसे ये लोग आ, शहीदी आ, के नाम पर, जन्नत के वो लालच देने के नाम पर उसको पहुंचा देते, तो और वो कहीं से भी जन्नत नहीं है, और कहीं से भी जन्नत नहीं है, कहीं से भी किसी भी प्रकार की। जी, हमारे साथ चंद्रशेखर जोशी जी जुड़े हैं। चंद्रशेखर जोशी जी का गांव एक वीरों का गांव है, बहुत वीर के वीर भरे पड़े हैं। नगरा करके एक गांव है जहां एक से एक वीर धुरंधर होते हैं। ऐसे नगरा से हमारे साथ चंद्रशेखर जोशी जी जुड़े, उनका जय हिंदू राष्ट्र के साथ स्वागत है। हमारे साथ जी शकील भाई, सभी लिख रहे, शकील भाई ने कमाल की बात कही। शकील भाई, आपने तो आते ही ऐसा सिक्सर मारा कि सब कह रहे कमाल की बात कही है। तो आज आज आपको सभी लोग स्वागत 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 लिख रहे हैं, वेलकम लिख रहे हैं, इनविटेशन दे रहे हैं।
गुरुजी। जी।
अब आप, आपके पैंतीस परिवार के सदस्य जब घर वापसी कर रहे हैं तो आप खुद बताएं कि कितनी धमकियां आपको मिल रही है।
जी। गुरुजी धमकियां तो बहुत मिल रही है कि सर तन से जुदा कर दिया जाएगा, लेकिन डरना क्या, मरना तो एक ही बार है गुरुजी। भगवान की शरण में आके मरो, क्या मस्जिद जाना।
आपको अगर सर तन से जुदा की धमकी देने वाले का नंबर हमें आप दे देंगे तो फिर देखते हैं कि उसके तन के अंदर उसकी हड्डियाँ हड्डियों से जुदा कैसे होती है, उसका, उसका वो विचार उसके शरीर से जुदा कैसे नहीं होगा।
जी।
हम, हमें बहुत अच्छे से आता है। भारत का पुलिस उसका बेहतरीन तरीके से, अ, सुधार सिंह नाम के एक पट्टे से ऐसा सुधार करेगी कि वो जी वाह, लोग लिख रहे हैं वाह शकील भाई वाह।
जी।
शकील भाई मुझे पता था कि आप, आपसे मेरा कल बात हुआ, परसों बात हुआ, तो यही, यही बात मेरे मन के अंदर चल रही थी कि शकील भाई आज आपने बहुत गजब की बात कह दी है।
जी। जी।
स्वागत है मेरे भाई सनातन धर्म में। सभी लोग आपको बहुत डर, यहाँ पे लिख रहा है डर के आगे जीत है, डर के आगे सनातन खड़ा है, आप डरिए मत, बस डर, डर छोड़ करके निर्भीक बनिए, निर्भीक, निर्भय, निर्भय कर अपनी जीत लड़ो, जीत करो, और जीत वही हमें करनी है।
जी। गुरुजी इतनी जी। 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 जी।
और अनिल डोले, शकील भाई की अपील सुनो मोमिनो, बिल्कुल सभी मोमिनों को मैं शकील भाई की, आपकी अम्मी के ऊपर मौलवी ने बचपन में उनकी इज्जत लूटने का कोशिश किया था, तो और भी ऐसे कुछ आपको जानकारियाँ हैं या आपके ऊपर या आपके परिवार में किसी के ऊपर?
जी। जी, जी। गुरुजी गुरुजी जब मैं छोटा था, मैं 7 साल का था गुरुजी, तब अ, मेरे फूफी के शौहर आते थे तो वो शोषण करने की कोशिश करते थे अम्मी के साथ।
बाप रे।
और गुरुजी जी।
संत यहाँ, यहाँ, यहाँ संतोष कुमार, अ, सो माफ करना मुझे एक मिनट, यहाँ पर, अ, गुरुजी अभी तक नाम चेंज नहीं किया। बिल्कुल अभी आज ही इनका नाम चेंज हो जाएगा और उसके बाद प्रोसेस चालू होगी।
जी गुरुजी। जी।
आज जी शकील भाई, लोग कह रहे नाम चेंज नहीं किया, तो शकील भाई
जी। जी गुरुजी।
<laughs> लो, लोग आपकी हिस्ट्री जानना चाहते हैं, तो हिस्ट्री तो अभी मेरा बुक आ रहा है घर वापसी किन की, और घर वापसी किन की, उसमें पूरी स्टोरियाँ 1000 लोगों की जो हमने अभी तक अलग अलग बड़े बड़े जो मोमिन है उनका घर वापसी करा, उनका 1000 किस्से उसमें आने वाले एक मेरी बुक्स है और बहुत जल्दी आ जाएगी उसमें पूरी, ताकि इन लोगों का हत्या कोई धोखे से ना करे, इसके लिए हमें बहुत सावधान रहना पड़ता है।
जी। जी।
वैसे तो डरते नहीं हमारे साथ खड़े, लेकिन फिर भी हमारे साथ वैदिक विशाल आर्य जी, आप कुछ कहना चाहेंगे वैदिक भाई?
जी।
स्वामी जी नमस्ते।
<coughs> ओम नमस्ते जी।
स्वामी जी मैं तो एक ही बात एक ही बात कहना चाहूंगा स्वामी जी, पहले ये कार्य स्वामी श्रद्धेय स्वामी श्रद्धानंद जी ने किया था घर वापसी का, बहुत बड़ा अभियान चलाया था उन्होंने जब वो,
जी। अरे वो तो, वो तो ब-, ब-, उनका तो क्या कह सकते जी।
और और अब पंडित महेंद्र पाल आर्य और आप जैसे सु- श्रद्धेय स्वामी जी, मैं तो आप ही के अंदर उनको देखता हूँ।
अरे मैं तो कुछ भी नहीं, मैं तो कुछ भी, हम तो चरणों का धूल है महात्माओं के, संतों के, हम तो सिर्फ जी।
बहुत बहुत बड़ा कार्य कर बहुत बड़ा कार्य कर रहे हो स्वामी जी, बहुत बड़ा कार्य कर रहे हो।
अरे अभी कर कहाँ पा रहा है, अभी करेंगे तब आप। <laughs> ये तो क- शकील भाई बताइए, कितने ऐसे परिवार हैं जो अभी तै, तैयार बैठे हैं, हजारों परिवार, बस वो राह देख रहे हैं कि हम जिनको अभी लेकर के आ रहे हैं इनको हम सेटल कर दें, इनको हम सही स्थिति में पहुंचा दें। और फिर देखिए लाइन की लाइन लगने वाली इस भारत के अंदर सब घर वापसी करेंगे। सब, मैं कह रहा हूं कि जितने भी मीनारों से आवाजें आती हैं वो सब मीनारें केसरिया हो जाएंगी और वहां से आवाजें आएंगी जय श्री राम, जय श्री राम की। देखे जाइए बस आप। हमारे साथ एक मोमिन भाई आए हैं। जी मोमिन भाई।
जी, थोड़ा डिस्कनेक्ट हो रहा है, थोड़ा नेट की प्रॉब्लम चल रही थी। मेरी आवाज़ आ रही है ना अभी?
जी आपका कटा हुआ है जी, जी आपका कट रहा है जी।
क्या कट रहा है आवाज़?
नेटवर्क।
हाँ, वो थोड़ा नेटवर्क का प्रॉब्लम है शायद। अभी आवाज़ आ रही है?
जी अभी आ रही है जी। बताइए मोमिन भाई, ये किसकी आंख लगा रखी, क्या लगा रखा है ये?
<laughs> अरे ये Super massive black hole है।
क्या किसका DP? वाकई में क्या मतलब मोमिन लोग और ब्लैक होल, वाह गजब।
क्यों?
वाकई में आप लोग ब्लैक होल है, ये विचारधारा जो ब्लैक होल है अच्छे से अच्छी मानवता को खा गई, पता है आपको? क्या बात है मोमिन भाई, बहुत अद्भुत, बहुत अद्भुत। लंबी सोच है, लंबी सोच है आपकी, बहुत लंबी सोच है। मोमिन, मोमिन और black hole, wow, great great greatest mail करा दिया आपने आज, विचारधारा ब्लैक होल की तरीके से। जी मोमिन भाई बताइए।
जी, मैं आपकी स्ट्रीम देखता हूँ थोड़ा बहुत। आप ये क्या मतलब इस्लाम को बुरा भला कहते हैं, मतलब किस मकसद से, मतलब क्या आपको
नहीं नको, मी कधी कधी बोलणार नाही असा खोटे शब्द, वाईट शब्द मी कधी वा, वापरतो नाही। हम कभी भी ऐसे गंदे शब्द कभी भी हम, I love Muslim, I love Muslim, I love Muslim.
बोलने को तो देखिए, तो फिर आप जो है ना क्या।
ये देखो ना शक-, शकील भाई, शकील भाई मेरे प्यार को देख करके घर वापसी कर रहे। शकील भाई बताइए, आपको मुझसे कितना प्यार है और आपके पूरे परिवार तक को?
गुरुजी आप देखिए, आपने मतलब कि मेरा नामकरण कर दीजिए तो फिर मैं उसी धर्म में आके बात करता हूँ, क्योंकि अभी आपने नामकरण किया नहीं तो मैं कैसे बताऊँ आपको कि मेरी दास्तान क्या थी।
साथियों, साथियों आप नाम सुझाइए आज, आज ऑनलाइन आप नाम बताइए कि शकील भाई का नाम क्या रखें। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि शकील भाई का नाम हमें रखना चाहिए आज।
आप लोग पहले बताइए, मैंने मैंने मन में सोच रखा है। और कहीं अगर ये ये वीडियो सुहानी शाह देख रही है, वो माइंड रीडर, तो <laughs> वो भी हमारा मन का बात पढ़ के अगर ये बता दे कि मैंने मन के अंदर क्या सोच रखा है। जी शकील भाई, मैंने आपका नाम सूर्य रखने की सोचा है, सूर्य जी, सूर्या
बहुत बढ़िया गुरु जी, बहुत अच्छा नाम है।
जी, सूर्या, बिल्कुल जी जी, वही सनातन का सूर्य है आप, बिल्कुल।
सूर्य भगवान का नाम है ये सूर्य। सूर्य कभी नहीं मिटता है गुरु जी। जी।
और ये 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 मोमिन जो आया है, ये ब्लैक होल बन के आया है, यहाँ पर देखिए
जी। जी।
जी।
जी, आप ब्लैक होल को मानते हैं या नहीं?
अरे हमने आपको देख लिया,
आप ब्लैक होल को नहीं मानते?
देखिए मान
हमने आपको देख लिया, ब्लैक होल को समझ गया मैं, आपकी विचारधारा देखते ही समझ गया। मोमिन की विचार मतलब जो आप लोगों का अधिकतर विचारधारा है वो आ, वाकई में वाकई में ब्लैक होल जैसी, मैं मानता हूँ ब्लैक होल है दुनिया में, और आ, आपकी विचारधारा तो साक्षात मानवता के लिए ब्लैक होल है। जी मोमिन भाई
हेलो।
बोलिए ना जी, बोलिए बोलिए बोलिए, आ रही है आपकी आवाज।
हाँ, तो फिर आप क्या मतलब क्या बोलना चाहते हैं इस्लाम के बारे में?
मैं इस्लाम के बारे में क्यों बोलूंगा?
मतलब आपको कुछ उसके अंदर वो खराबी नहीं दिखती, कुछ भी डाउट्स नहीं उसको लेके ना?
मुझे नहीं, ये तो शकील की अम्मी की इज्जत लूट ली मौलाना ने। उनका फूफा उनकी माँ पर आ, बुरी नजर डालता था। अब आप सोचिए कि फूफा मौलवी ये इज्जतें लूट रहे, छोटे छोटे बच्चों का मदरसों के अंदर रेप हो रहा, तो मैं क्यों बोलूं? लोग बोल रहे हैं, वो आ रहे हैं मेरे पास, मैं नहीं जा रहा। मी इकडे ही आहे, मी इथे आहे।
एक मिनट, एक मिनट।
हाँ, मैं नहीं जाता मेरे आश्रम से, वो लोग आते हमारे पास में घर वापसी कराने के लिए, लाइन लगा के घर वापसी करवाते हैं यहाँ पर हम। ठीक है, समझा समझा ऐकलं का? ओ बाबू मोमिन भाई, ऑटो चला रहे क्या कर रहे, क्या अंडे बेच रहे?
जी, तो फिर ये इस्लाम की तालीमात है, आप इसको प्रूफ कर सकते हैं?
जी क्या बोल रहे हैं आप? हेलो,
हेलो हेलो।
हाँ बोलिए, आपका कटा हुआ है जी।
जी, तो फिर ये सब जो है ना आप रेप वेप जो बता रही है, इस्लाम की तालीमात है, आप ये प्रूफ कर सकते हैं?
जी बोलिए। अरे मुझे, मैं क्यों प्रूफ करने लगा उनके, वो घर छोड़ रहा है आप लोगों का, या हमारे घर में वापसी कर रहा है।
तो आप फालतू तो आप फालतू इल्जाम मत लगाइए ना।
मैं क्यों लगाऊं? मैं लगा रहा क्या इल्जाम? मैं तो मैं तो सिर्फ उन लोगों का जीवन बचा रहा, मैं किसी पर इल्जाम नहीं लगाता।
जी बिल्कुल। मैंने आपसे क्या मैंने आपसे क्या पूछा, कुछ इस्लाम में खराबी है तो आपने जो है ना वो कुछ लोगों का मिसाल देके उसने ये किया वो किया वो किया।
मैं क्यों बोलूं? मैं क्यों बोलूं जी? शकील बताएगा कि उसकी अम्मी की इज्जत किस मौलवी ने लूटी, शकील बताएगा कि उसके फूफा, ये शकील बता रहा, ये एक से मुस्लिम बता रहा है, ये ये हमारी बहनें आ-
तो क्या, एक मिनट, एक मिनट, तो क्या ये इस्लाम की तालीमात है?
अरे मैं कह रहा हूं कि खतना किसकी तालीमात है बताओ? खतना कराया आपका, करा कि नहीं खतना किसी ने?
क्या चीज़?
आपको सुन्नत की चिड़िया दिखाई कि नहीं? हेलो, जुबान तो सलामत है ना, वो तो नहीं काटी ना? मुझे मुझे ये बताइए कि खतना आप लोगों में किसकी तालीमात है? ये खतना क्यों होता है?
जी जी, ये तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के टाइम से चला आ रहा है और ये सुन्नत भी है।
वो तो कभी से चल सुन्नत है ना, इस्लाम में माना जाता है ना इसको।
हाँ, मगर ऑब्लिगेशन नहीं है, जो नहीं करेगा वो भी मुसलमान ही रहता है। अगर कोई नॉन वेज नहीं खा रहा है और ये नहीं कर रहा है खतना, तो भी मुसलमान ही माना जाएगा।
अच्छा। हाँ,
हाँ मगर
तो हमका मना कर रहा है, पर मैं ये कह रहा है कि मूछें हटा लेना, पजामा टकने से ऊंचा पहनना, लंबा कुर्ता पहनना, ये सब क्या है?
ये सब इस्लाम की तालीमात है,
वही कह रहा हूँ। आ, नारायण, हाँ, नारे लगा करके सरतन से जुदा के पत्थर फेंकना, बम फेंकना, घर जला देना, ये किसकी तालीमात है?
सुन्नत है ये सब। ये तो तभी होगा ना जब कोई ब्लास्फेमी करेगा।
ब्लास्फेमी करेगा तो आप काट देंगे, मतलब आपके अल्लाह से बड़े आप हैं, अल्लाह की रक्षा मुल्ला करेगा।
जी, अगर मैं आपके माँ बाप कुछ बुरा भला बोलूँ तो फिर आप क्या भगवान का इंतजार इंतजार करेंगे कि आप खुद ही उसको मना करेंगे, उसको मुंह से रोकेंगे या उसको कुछ हमला करेंगे?
नहीं, माँ बाप, माँ बाप की बात अलग है। अगर मैं आपके अब्बू को बोल दूं, आपकी अम्मी को बोल दूं, तो आपको बिल्कुल हक है, अधिकार है। आपकी अप्पी को बोल दूं, आपकी
स्वामी जी प्रणाम।
आप सुनिए, आप सुनिए, एक मिनट,
खाला को बोल दूं, मेरी बात सुनो।
स्वामी जी,
लेकिन अगर ईश्वर के ऊपर टिप्पणी कर रहे तो वो अल्लाह देखेगा और हम बात करेंगे अल्लाह से। आप बीच में टपकने वाले मुल्ला कौन?
स्वामी जी मैं ना कुछ पूछना चाहती हूँ, मैं कुछ पूछना चाहती हूँ
एक मिनट, एक मिनट,
नहीं, हाँ, आप पूछ पूछ लेना पूजा जी, हमारे साथ पूजा बहन है।
हमारे से।
मेरा ये कहना है कि आप बीच में कौन, आप एजेंट कौन? आपको सील लगा के, ठप्पा लगा के भेजा क्या अल्लाह ने? बताओ मुझे।
बस बस, बहुत ज्यादा मत खींचिए। मैं क्या बोल रहा हूँ, हमारे लिए हमारे माँ बाप, हमारे लिए हमारे नबी हमारे माँ बाप से बढ़कर है और कुछ।
मैं वही तो कह रहा हूं कि यही माँ बाप से बढ़कर है, वो एक अलग बात है, लेकिन दूसरे के गले काट देना ये क्या है?
तो उससे लिए पहले कुछ ब्लास्फेमी होना चाहिए ना, उसके लिए पहले ब्लास्फेमी होना चाहिए।
अरे आप क्या ब्लास्फेमी? वीर वीर हकीकत राय ने क्या ब्ला, ब्लास्फेमी करी थी?
देखिए कौन क्या कर रहा है उसको मत देखिए, बस मैं बोल रहा हूँ कि अगर ब्लास्फेमी कर रहे तो हुकूमत की जिम्मेदारी कि उसको सजा दे।
हाँ चलो, बहुत बढ़िया। कमलेश तिवारी जी हमारे वीर योद्धा, उनके साथ क्या हुआ?
जिसके साथ जो भी हुआ वो छोड़ दीजिए, हिस्ट्री में बहुत अच्छी चीज़ भी है, बहुत बुरी चीज़ भी है।
क्यों छोड़ दें? क्यों छोड़ दें? क्यों छोड़ दें? किस लिए छोड़ दें? तुम्हारे बाप का डर पड़ा जो छोड़ दें। मेरा यह कहना है कि कमलेश तिवारी जी को कोर्ट ने जेल करा, वो नौ महीने जेल की जमानत पर छूट, जेल से जमानत पर छूट गया, उसके बाद उनका सर तन से जुदा करने वाले दरिंदे का सपोर्ट करने वाले आप लोग कौन, बताओ मुझे। क्यों उनका कत्ल करा? कोर्ट देख रही थी, हुकूमत देख रही थी, फिर आप लोग बीच में क्यों उछले? नुपुर शर्मा जी का कोर्ट कोर्ट देख रही थी मामला, आप लोग बीच में क्यों कूदे, बताओ मुझे।
मैं बोल रहा हूँ ना माँ-बाप से बढ़कर है हमारे नबी और अगर जैसे माँ-बाप को कोई बुरा-भला बोलेगा नुपुर शर्मा ने सुनिए सुनिए, अगर आपका आर्गुमेंट है ना
अरे तुम्हारे लिए किसी से भी बढ़कर है, तुम्हारे माँ बाप से बढ़कर है। मेरी बात सुनिए, मैं ये कह रहा, मेरा आर्ग्यूमेंट नहीं, हम आर्ग्यूमेंट नहीं करते, हम क्यों आर्ग्यूमेंट करें और तुमसे क्यों आर्ग्यूमेंट करें?
आप तो कुछ बोलने के नहीं मौका दे रहे।
हमें, हम तो घर वापसी कराते, तो बिल्कुल मौका क्यों मिलेगा? मेरा ये कहना है कि हम घर वापसी करा रहे हैं, तो आप लेकर के जा रहे हैं बात को इधर उधर। आपकी कोई अम्मी का हलाला हो जाए, अप्पी का हलाला हो जाए, तो वो कहाँ जाएगी बेचारी, बताओ मुझे।
पहली बात इस्लाम शर ये क्या बोलते हैं, अगर अ, सच में कोई मुसलमान मैं आपकी स्ट्रीम में पहले देख चुका हूँ कि ना ये एक मुसलमान आके बोल रही थी कि हलाला हुआ, ये हुआ, वो हुआ। अगर वो सच में मुसलमान होती ना उसको मालूम होता कि हलाले की कोई शरई हैसियत नहीं है इस्लाम में, कोई शरई हैसियत नहीं है।
अरे लेकिन हो रहा ना, क्या हैसियत नहीं है?
इस्लाम में
हैसियत क्या नहीं, मैं अब भी लाखों वीडियो चला दूं आपकी आंखों के सामने, बताओ आप।
देखिए, आप लाखों वीडियो देखिए, आप जो कितनी वीडियो चला उनको अल्लाह सज़ा दे देंगे।
हो तो रहा है ना।
हो रहा है उनको सज़ा मिल जाएगी।
तो अब जब अल्लाह, या आप कह रहे हैं ना अल्लाह को सजा मिल जाएगी, फिर आप भी सड़कों पर पत्थर मत फेंको। जब आप कह रहे हैं कि अल्लाह सजा दे सकता है, तो अल्लाह जहन्नुम बना सकता है, अल्लाह वहां शराब की नदियां, शहद की नदियां बना सकता है, अल्लाह हूर बना सकता है 130 फीट की, सजा भी दे देगा।
हुँ।
आप लोग क्यों उछल रहे हैं? आप लोग क्यों यहाँ पत्थर फेंक रहे हैं? आप क्यों यहाँ क्या उछल रहे हैं? तवे पर वो पॉपकॉर्न उछलता है, ऐसे क्यों आप पॉपकॉर्न जैसे फूट रहे हैं?
हाँ, तो जब गैस ऑन करोगे तो पॉपकॉर्न तो फूटेंगे ना, पहले कोई ब्लास्फेमी करेगा पॉपकॉर्न फूटेगा ही।
वही तो कह रहा हूँ आप आप
वो मुसलमान के सुनिए सुनिए वो मुसलमान के जज़्बात होते हैं। मुसलमान के जज़्बात होते हैं।
वही कह रहा हूँ कि ये जज्बात ना इतने बेहतरीन तरीके से इलाज किए जाएंगे इन जज्बातों के पूरी दुनिया के अंदर। आपकी ऐसी हरकतों की वजह से अमेरिका में डंडा किया जाता है, पता है किधर? कैमरा लगा के, पता है कि नहीं आपको?
क्या चीज़ के लिए?
अमेरिका में एयरपोर्ट पे जैसे ही जाओगे तो डंडे में कैमरा बांध करके उस पे तेल लगा के उसको अ, सब वॉच किया जाता है, पता है आपको?
वॉच करने दे, सिक्योरिटी रहने दे, हमें क्या करने का है? बस जहाँ-जहाँ ब्लास्फेमी होएगी सुनिए आपका मसला क्या है कि नबी के लिए हम इतना वो क्यों हो जाते हैं?
वही कह रहा हूँ आप लोगों का। हाँ
तो ज़ाहिर-सी बात है ये एक मुसलमान के आम जज़्बात होते हैं। जब जैसे जो है ना आपके माँ-बाप को कोई बुरा-भला सुनिए सुनिए, आपके माँ-बाप को कोई
जी, मैं मैं तो चाहता हूँ आप मतलब आप मानते हैं कि आप आप मानते हैं कि आप हमला करेंगे, आप लोगों के कत्ल काट करेंगे?
जी, बिल्कुल भी नहीं, मगर एक मुसलमान अगर कोई कर रहा है ना तो वो जज़्बात में आके कर रहा है। वैसे तो ये हुकूमत के हाथ में है।
ये हमारे ये हमारे शकील आज सूर्या बना, शकील आज सूर्या बना है तो इसकी क्या सजा है इस्लाम में?
आ, स्वामी जी।
क्या चीज़?
शकील ने आज इस्लाम छोड़ दिया, इसकी क्या सजा है आपकी कुरान में?
कुरान में तो ऐसा कुछ लिखा नहीं है, जिसको आना है आओ, नहीं आना है मत आओ, बस फोर कन्वर फोर्स कन्वर्जन नहीं है।
क्या आपने, आपको कुछ भी नहीं पता? फोर्स कन्वर्जन की बात नहीं कर रहे हैं, कन्वर्जन की बात नहीं या धर्मांतरण की बात नहीं चल रही, यहाँ घर वापसी करिए। सूर्या बना है शकील, शकील जब सूर्या बना है आज, तो मैं कहता हूँ कि इस सूर्या की क्या सजा होगी आपके यहाँ पर, क्योंकि ये तो शकील था, शकील से सूर्या बना, अब ये मुशरिक हो गया, तो बताओ क्या सजा है इसकी? वाजिबुल कत्ल होगा ना ये?
जी, जो भी सज़ा जी, जो भी होगा बस वो आम बंदे के हाथ में नहीं रहेगा, वो जो हुकूमत के हाथ में रहेगा कि उसे सज़ा दे। पहले तो उसके डाउट्स क्लियर ऐसा नहीं कि कोई भी कुछ आवाज़ उठा रहा है तो उसके ऊपर जो है ना एकदम ही वो करे। अगर वो बंदा सच में ब्लास्फेमी कर रहा है, इस्लाम को नुकसान पहुँचा रहा है, तो हुकूमत के हाथ में कि उसे जो है ना सज़ा दे, जो कुरान हदीस में दी गई है।
इसमें इस्लाम पे कहाँ से आ गया? इसमें इस्लाम कहाँ आ गया? इसमें वो उसको फेथ है नहीं फेथ है, उसकी इच्छा है ना।
क्या चीज़?
आप लोग कौन एजेंट है क्या अल्लाह के?
जी देखिए, ये इच्छा की बात है तो फिर ऐसे मेरी तो इच्छा है फिर मैं जो ना चोरी करूँ, तो मैं कर सकता हूँ चोरी? बोलिए? ऐसी तो सब अपनी-अपनी इच्छा चलाएँगे फिर।
कर सकता हूँ मतलब सारी जेलें आप लोगों से ही भरी है चोरी, ये कोई तो, ये तो आपका पेशा है। कर सकता हूँ मतलब वही तो बात आएगी आपके दिमाग में जो आप करते हो वही।
मगर ये हमारी तालीम नहीं है, जो कर सुनिए सुनिए।
देखो मेरे साथियों, ये इनकी तालीम है। ये चोर की दाढ़ी में तिनका यहाँ नजर आए, देखो उसे करना भी है तो क्या बोल रहा है कि मैं चोरी करूँगा। तुम चोरी करते हैं, देश की अदालत में जाकर के देखो कौन भरा पड़े हैं।
जो करता है उसको बोलिए, आप तो इंसल्ट कर रहे हैं अब मेरी, इंसल्ट कर रहे हैं आप।
मैं इंसल्ट नहीं कर रहा आपकी, आपने वांट किया, आपने मांगा है, you want कि मैं चोरी करूँ क्या,
मैं वांट नहीं कर रहा, मैं बोल रहा अगर मेरी कोई मर्ज़ी चलेंगी तो फिर तो हर चीज़ में चलनी चाहिए, अगर नहीं चलेंगे किसी भी चीज़ में नहीं चलनी चाहिए।
तो चोटते ही क्यों बन रहे हैं आप? आपकी मर्जी है तो ये बोलो ना कि मैं किसी को गरीब को पानी पिलाऊं, किसी को खाना खिलाऊं, मुझसे मर्जी पूछी जाएगी तो मोरालिटी की बात करो ना आप।
ये तो मोरालिटी की बात होगी।
ये कहाँ चोरी चकारी और गुंडागर्दी पे चलेगा?
आपने इमोरालिटी आपने इमोरालिटी की बात की, इस्लाम छोड़े तो, ये तो सही बात नहीं है, तो मैंने भी उसका जवाब वही दिया।
तो इस्लाम छोड़ा तो इनमोरलिटी कहाँ हो गई? इस्लाम छोड़ना इनमोरलिटी कहाँ हो गई?
अच्छा अगर मैं जो ना यही चीज़ है ना अभी दूसरी चीज़ में लगा इमोरलिटी इसमें क्या इमोरलिटी इसमें क्या, तो फिर आप जो है ना क़यामत तक उसका जवाब नहीं दे पाएँगे।
आप बोलो, बोलो, मैं कयामत में अभी आपको जवाब देता।
देते रहिए, वो तो बहुत सारे लोग इलॉजिकल बात करने बैठे हैं, मैं यहाँ पे आपसे मैं आपसे
पूछो, पूछो ना, क्या क्या पूछना चाह रहा है आपके में ऐसी कौन सी चीज है जो आप अ, जब तक कब्र में सड़ते रहोगे मैं जवाब नहीं दे पाऊँगा, कि हम तो अभी जवाब दे देंगे।
पहली बात पहली बात इस्लाम के हक होने की सबसे बड़ी दलील यही है कि वो ये नहीं बोलता तुम्हें आना है आओ, नहीं आना है मत आओ। जैसे बहुत सारे एथियस्ट भी बोलते हैं, वो भी कहते हैं, मगर इस्लाम जो है ना वो करता है कि जैसे इनके ना जवाब दो कि ये क्यों नहीं आ रहे हैं। ऐसा नहीं उनको फोर्स कन्वर्जन कराओ, उनके जो है ना दलील की दुनिया में बात करो उनसे, समझे?
तो करो ना, करो ना, इधर सूर्या, सूर्या बन गया, शकील सूर्या बन गया, बताओ अब आप।
क्या चीज?
पैंतीस लोग, पैंतीस लोग साथ में लेकर के थर्टी सिक्स लोग वन फैमिली के घर वापसी कर रहे हैं। अब आप बताओ, अब, अब आप, आप, आ, आपका दलीलें वगैरह दो ना, आप क्या प्रश्न पूछ रहे थे? मांगो, मैं उत्तर देता आपको, यही उत्तर दूंगा मैं।
जी चलिए मान लिया इस्लाम गलत है, हाँ, तो फिर आप क्या आइडियोलॉजी दुनिया को दे रहे हैं?
मान लिया, मान लिया है, मानना कहां से आ गया अब इसमें?
नहीं, मैं अब पूछ रहा हूँ आपसे कि आप क्या लोगों को पाथ दे रहे हैं, फिर कौन सा रास्ता दिखा रहे हैं आप आपको? हिंदू हिंदुइज्म का?
मैं तो मानवता के, मैं तो मानवता की बात कर रहा
देखिए मानवता के ऐसे मैं भी बोल सकता हूँ, मैं भी बात कर रहा हूँ, ऐसी बात आगे नहीं। आप हिंदुइज्म का लोगों को गाइडेंस दे रहे हैं ना कि हिंदू सब बन जाए।
है।
हिंदुइज्म का गाइडेंस दे रहे हैं ना आप सबको कि हिंदू बन जाए सब।
मैं नहीं दे, मैंने कहा कहा मैंने यहाँ पर बोला उसको कि तू ये किताब पढ़ वो किताब पढ़, नहीं बोला मैंने, आपके सामने की बात है।
तो फिर तो फिर आप खुद आप खुद जानते, सुनिए सुनिए, आप खुद जानते कि उस किताब में कुछ बराबर लिखा ही नहीं है, तो फिर इसके लिए आप बोल रहे हैं। अभी यही चीज मेरे से कोई सवाल पूछता ना तो मैं उसे बोला होता हाँ।
मैं उसको, मैं उसको, मैं मैंने उसके परिवार में ये किताब भेजी, भारत का संविधान, वो, वो पढ़े और उनको पता चल गया कि हमारा अधिकार तो बहुत बड़ा है। तो अब हमारे साथ यहाँ पर जिहादी बुखार भी जुड़े हैं। जी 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 बुखारी जी, आपका माइक अनम्यूट कर लीजिए।
जी, आप सबको बा- बुलाते रहेंगे, मेरे से बात रह जाएंगी, इसके लिए पहले मेरी बात सुन लीजिए। मैं क्या कह रहा हूँ, आप जो है ना,
मी तुला एकच, मी तुला एकच सांगतो कि आप लोग मुझे ये बताइए कि आज भी मुस्लिम बच्चियां तड़प रही हैं, उनको बुरके में टेंट में बंद करके रख दिया गया है। और अ, अब क्या कम, मैं क्या कहूँ यहाँ पर, मैं कुछ नहीं कह सकता। यहाँ पर हमारे साथ बहुत बड़े हमारे अ, साथी हैं, अ, दास सनातन शंकर जी, और वो भी जुड़े हैं। उनका बहुत आभार है हृदय की गहराइयों से। सनातन शंकर जी का बहुत खुश रहे, खूब बहुत बड़ा काम कर रहे हो और आपकी वजह से भी जी इस्लाम, इस्लाम छोड़ रहे हैं बहुत सारे मुसलमान।
सुनिए, हेलो,
सनातन शंकर जी बहुत बहुत आभार। बहुत आज तो मोमिन भाई इतने लोग इस्लाम छोड़ने के लिए एप्लीकेशन डाल रहे हैं कि हम मतलब बता नहीं सकते।
उनमें से बहुत से लोगों को ना सूरह फातिहा भी नहीं आती होंगी।
हाँ यही तो कह रहा हूँ कि जो अल्लाह सूरा फातिहा नहीं सिखा के बच-, पेट, पेट में डाल सका और जिसको सिखानी पड़ती है मदरसे में, मौलवी इज्जत लूट लूट के सिखा रहा है, तो वो ऐसा, ऐसा मजहब में जाने से लोगों को क्या लेना देना।
तो फिर
अभी खुद ही हंस रहे हैं, सूरा फातिहा नहीं आती, तो सूरा फातिहा नहीं आती तो ये अल्लाह की कमजोरी के सूरा फातिहा नहीं आती।
पहली बात,
अभी अभी तो अल्लाह को सिखा के भेजना था ना, मछली को कोई तैरना सिखाता है कि अल्लाह ने वहां पर वहां पर प्राकृतिक रूप से वो सीख जाती है। अभी कोई मछली के बच्चे को तैरना सिखाता है क्या? अभी आप बात करेंगे कि देखो मेंढकी को जुकाम नहीं होता, लेकिन आप लोगों को जुकाम हो रहा वो वाली प्रॉब्लम।
एक मिनट, आपने जो बड़ी बड़ी अभी फेंकी है ना, आपने जो अभी बड़ी बड़ी,
मैंने कुछ भी नहीं फेंका, मैंने सच्चाई बोल दिया, मैं सच बोल देता।
तो आपके हिसाब से बच्चे को सुनो सुनो, आपके हिसाब से बच्चा पैदा हुआ उसके साथ है ना जो चीज उसको मतलब जो धर्म सही है उसको आना चाहिए।
हाँ।
तो ऐसे तो हिंदुइज्म की कितनी चीज उसे नहीं मालूम है, तो पूरा ब्लैंक रहता है वो।
मैं तो मैं क्या कह रहा, ब्लैंक रहे ना, मैं क्या कह रहा मानवता।
तो फिर
मैंने कब कहा कि वो उसको सिखाओ कुछ, वो अपने आप जो सीखेगा, सत्य सीखेगा, उसको सम
क्योंकि आपको मालूम है आप जो सुनिए, आप जो पाथ दे रहे हैं ना लोगों को, ये रास्ता है, वो रास्ता सही है ही नहीं, नहीं तो आप बोले थे ये सीखो, ये करो, ये करो।
ये रास्ता गलत हो नहीं सकता, ये रास्ता गलत नहीं हो सकता।
मैं जो मिसाल दिया हूँ ना
मैं भारत का संविधान का रास्ता, हम उन्हें भारत का संविधान सिखाएंगे ना, हम भारत का संविधान सिखाएंगे, उसकी इच्छा, हम उनको पढ़ाएंगे, हम उनको उनके अधिकार बताएंगे, हम उनको शिक्षा का अधिकार बताएंगे, जीवन जीने का अधिकार बताएंगे, हम उनको उनके स्वतंत्रता के अधिकार सिखाएंगे। अब आप क्यों किसी के ऊपर अल्लाह को अगर सिखा अपना अपना कुछ चीज भेजना है, अल्लाह चिड़िया को कोई उड़ना सिखाते हैं क्या? पंख में ताकत कौन देता, बताओ मुझे। तुम सिखाते क्या उनको उड़ना? ऐसे ही मानवता है, ऐसे ही मानवता है।
जी ये तो
आ, मेरा यही कहना है कि किसी को क्यों सिखाने का। आ, मौलवी इज्जत लूट लूट के कुरान सिखा रहा है, बच्चियों की मोलेस्ट कर रहा, लड़कों के साथ बच्चेबाजी कर रहा, तो ऐसा ए,
मेरे सामने तो लाखों जन पढ़ पढ़ के निकलते। एक मिनट, ये जो आप बहुत गंदा इल्जाम लगा रहे हैं, ये इस्लाम की तालीमात नहीं है।
बिल्कुल गंदा नहीं, मैं मेरे पास वीडियो है, हाँ मैं दिखा सकता, मैं आपको दिखा सकता।
आप अगर तालीमात दिखा सकते दिखा सकते इस्लाम की तालीमात ये दिखा सकते, इस्लाम की तालीमात कुरान से दिखा सकते।
हाँ अरे मैं मैं कह रहा मौलवी मौलवी इज्जतें लूट रहा है वहां जाकर के मदरसों के अंदर बच्चों का इज्जत लूट रहा है। यहाँ पर दिखाना नीचे मेरी माँ बहन बेटियां भी देख रही, लेकिन अब आपने बोल दिया तो ये देखो, ये मौलवी बच्चे की इज्जत लूटा, ये देखो।
एक मिनट ये बंद कीजिए।
अब ये बताओ, ये ये ऐसे ऐसे लोग ल, ल, बच्चों की इज्जतें लूट रहे हैं और आप कह रहे हैं कि जी स्वा- स्वामी जी ऐसा बात नहीं वैसा बात नहीं है।
एक मिनट,
मैं मैं जो सच कहता हूँ, मैं सच मैं बिना प्रूफ बिना एविडेंस के बात नहीं करता। मेरा इतना ही है कि जी।
एक मिनट, एक शब्द में जो है ना आपके पूरे आर्ग्यूमेंट की धज्जियां उड़ा दूंगा। डू नॉट जज इस्लाम।
अरे क्या धज्जी उड़ा दोगे? मैं मैं यहाँ पर कोई आर्ग्यूमेंट नहीं कर रहा, मैं सच बता रहा, सच की कभी धज्जी नहीं उड़ती।
सुनिए सुनिए, नहीं, हाँ तो उसी का जवाब, उसका जवाब भी तो सुनने की कैपे उसके जवाब सुनने की आप कैपेसिटी तो रखिए।
सच की क्या धज्जी उड़ा दोगे?
डू नॉट जज इस्लाम।
मेरे पास फुल कैपेसिटी है, लेकिन आपका जवाब गंदा है।
सुनिए, सुनिए, सुनेंगे फिर जज करिए। Do not जज Islam by observing a Muslim, समझे?
मैं नहीं कर रहा, मैं नहीं कर रहा, मैं आप ये कहना चाह रहे हो, आप ये कहना चाह रहे हो कि ये यहाँ पर किताब के अंदर जो लिखा गया है ये इसके लिए जिम्मेदार आप मत मानिए किताब की कंपनी को।
हाँ तो फिर
क्यों नहीं माने जी? किताब में गलतियाँ हैं तो कंपनी को गलती माननी पड़ेगी। आप कह रहे हो कि मशीन की गलती मत मानो, आप किताब की गलती मानो। अरे किताब छपी है, किताब में प्रिंटिंग मिस्टेक हुआ है, तो ये मिस्टेक किसका? ये मिस्टेक मशीन का, ये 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 मिस्टेक फैक्ट्री का, ये उसके ओनर का, ये मिस्टेक इस किताब का नहीं।
आप बहुत इनडायरेक्टली, एक मिनट, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, सुन रहे सुन रहे हैं,
मैं आपको फिर क्लियर करता, मैं तो मैं तो आप लोगों को कभी से सुन रहा हूँ और हम तो सुन सुन कर ही तो सीखे कि आप कितने मतलब वा, वाहिद बातें कीजिए ना यहाँ पर मेरे सामने।
सुन रहे हैं,
आप आप वाहिद बात नहीं कर रहे,
बहुत बात करते हैं आप, फजूल बहुत बात करते हैं, मैं बोलने का मौका ही नहीं देते। सुनिए आप जो है ना, मैं आपकी स्ट्रीम जितनी, बस खामोश हो जाइए।
फिजूल नहीं, हम तो मूल बात करते हैं, मूल।
अब आपने आपकी जितनी भी स्ट्रीम में देखा हो ना, उसका जो है ना,
या मोमिन एक बार रुको, अ, मोमिन जी एक बार रुको, मैं एक रेफरेंस देता हूँ। आप अ, हदीस को मानते हैं ना मानते?
बिल्कुल मानता हूँ।
ओके, सही बुखारी 5151 देखो, उसमें क्या बोलता है, अ, आपको दिए हुए राइट्स में से सबसे बेहतर राइट ये है, आप लड़कियों का प्राइवेट पार्ट्स एंजॉय करो। वो है वो है इस्लामिक का तालम तालीम।
बताओ आप, ये तो वो उन्होंने आपको हदीस ही बता दी, कन कौन सी छी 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 कन क्या क्या दिखा।
क्या आप भी एंजॉय करोगे ऐसे?
अरे मत मत करो, सारे ठरकी लोग एक जगह इकट्ठे हो जाएँगे, मत मत बोलो ऐसी
आपका बहन है ना?
वापिस से बोलिए, मैं सुनने का थोड़ा फोन आ गया था, वापिस से बोलिए क्या बोलिए,
चीजें मत सिखा। अरे रे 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 रे, कन क्या सिखा दोगे? ये क्या फाइव वन फाइव वन क्या है?
हाँ, सही बुखारी फाइव वन, सही अल बुखारी फाइव वन फाइव वन खोलो। आपके दिए हुए सारे राइट में से लड़कियों उनका प्राइवेट पार्ट्स एंजॉय करने का राइट बेहतर है, वो एंजॉय करो, ऐसा मोहम्मद ने बोला।
क्या बोले? एक मिनट, मेरे पास हदीस मैंने खोली नहीं
अ- अरे भाई आपने क्या बोल दिया, तौबा तौबा, ये क्या है, ये गंदगी कहाँ से है, ये गंदगी, छी छी छी।
<laughs> वही तो कह रहा कि <laughs>
आराम से, आराम आराम
आ, और एक
पूजा जी ये पता
से, आराम से, हदीस
हदीस
नहीं क्या क्या सिखा
नंबर बताइए,
भी है,
के जा रहे।
हदीस नंबर बताइए।
आ, और एक हदीस भी है, उसमें लड़कियों का आ, औकात दिखाता है। मैं बोलता हूँ, आ, लड़कियों को चार चीज देख के शादी करना है। एक उसका what is beauty और उसका रिलीजन एंड उसका लाइक समथिंग एल्स, बट उसका फीलिंग्स और कुछ भी नहीं है, उसका ब्यूटी देख के मैरिज करना है।
वलूद, वलूद होनी चाहिए।
उसका
मैंने भी सुना है भी- एक अ, मुल्ला का, वो बोलता है वलूद मतलब आप अगर, आप अगर लड़की देखने जा रहे हैं तो वलूद देखो।
मतलब कंसर्न नहीं होना चाहिए। एक मिनट, एक मिनट,
वलूद का मतलब जो ज्यादा बच्चे पैदा कर सके उसको वलूद कहते हैं। तो क्या कैसे लोग हैं आप?
यस स्वामी जी, मैं
मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ कि ना आप जो बोल रहे हैं ना आपको खुद को नहीं मालूम पूरी हदीस क्या है। आप जो है ना बता रहे हैं ना जो हदीस, उसमें जो है ना ये तो साबित नहीं होता कि उसकी कंसर्न नहीं होना चाहिए लड़की के, मतलब बिना पूछे उससे कर दो।
भा,
अगर हाँ है उस हदीस में तो बताओ।
भाई सही अल बुखारी पढ़ लिया ना। लड़कियों का कंसर्न, लड़कियों का कंसर्न इम्पोर्टेंट नहीं है।
क्या चीज?
वो खुद बोलता है मोहम्मद।
अच्छा नहीं है, मैं एक हदीस बताऊँ?
आ, हाँ मैं बोलता हूँ, आ, पहला लिजन, मेरा हिंदी, मेरा हिंदी उतना अच्छा नहीं है।
एक मिनट, हाँ एक मिनट, आप बहुत बड़ी बात की, आप फंस गए, रुक जाइए।
आ, भाई लिजन
अरे कोई नहीं फंस गए,
आप बहुत बड़ी बात की है,
लिजन लिजन फर्स्ट।
कोई यहाँ फंसा फंसी की गंदी बातें मत करो, ऐसी ठरके पने की। आप अच्छी अच्छी बातें करो, ऐसे गंदी
जो कन्या,
आपकी सोच ही
गंदे
आ, कन,
गंदी है, आपकी सोच ही
गंदे शब्द
कन्या
गंदी है, रुक जाइए।
गंदी।
लड़कियों का, आ, कन्या लड़कियों का what we call that, you know, acceptance is not important in Islam. जो मैरिड है उसका, uh, या,
एक मिनट, हाँ एक टाइम में एक ही बात कीजिए ना, ऐसे धाड़ धाड़ मत बात कीजिए। आपने जो बोला ना कंसर्न जरूरी नहीं है,
अरे बाट आप, आप
uh,
एक मिनट।
हो कौन यहाँ पर, क्यों हम अपना टाइम वेस्ट करेंगे, निकलो इधर से, गेट आउट। हाँ जी, हमारे साथ ओम भाई जुड़े, हमारे साथ एक्स एथिस्ट पूजा जी है।
जय हिंदू राष्ट्र स्वामी जी।
जय हिंदूराज जी। जी ओम भाई कैसे हैं आप? और आज शकील और उसकी पूरी फैमिली ने 35 मेंबर, शकील का नाम आज से सूर्या, सूर्या नाम रखा मैंने, क्योंकि अभी आ, एक बहुत बेहतरीन हमारी इंडियन टीम के क्रिकेटर सूर्य की तरह चमक रहे हैं, तो ये इधर से सूर्य कुमार यादव इसका है, ये उनको शॉर्ट फॉर्म में बोल रहे हैं।
बहुत अच्छा लगा। हाँ, सूर्य कुमार यादव।
ऐसे ही ये हमारे, अ, इसका एक साथ 36 लोग घर वापसी की आज, पूरा उनका आपसे जी, तो इससे बौखला गए हैं
हाँ। बहुत अच्छा। स्वामी जी, आपकी स्ट्रीम तो बाद में शुरू होती है, लेकिन आपका जो नोटिफ़िकेशन मिलता है ना मेरे को मेरे को वहीं से समझ में आ जाता है।
जी।
कई बार तो नहीं भी हो पाती आपकी नोटि वहीं से समझ में आ जाता है कि आज आपने <chuckles> कितना बड़ा कार्य किया, वहीं से समझ में आ जाता है।
<laughs> <laughs> जी जी जी, बस एक ही मिशन
तो क्योंकि आपका तो एक ही मिशन है, पहले तो आपका अ अ, बहनों का घर वापसी का था, मोमिना बहनें जो इतनी तड़प रही है वहाँ पर, है ना?
जी। जी।
तो लेकिन अब क्या है कि
फिर आप लोगों ने बोला कि ये इनका कौन करेगा, तो फिर इनका, इनका ऑनलाइन ही करते।
बिल्कुल, भाई भी आने लग गए अब।
हाँ भाई ऑनलाइन कभी से आते, पिछले 3 4 5 साल से तो बहुत आ रहे थे।
और स्वामी जी मैंने बोला इन लोगों को जा-जा के डिफरेंट चैनल पे, मैंने कहा जो लोग डर रहे हैं ना, कई वहाँ पर आके बोलते भी हैं, एक्स मुस्लिमों के चैनल पे कि हम क्या करेंगे, कैसे करेंगे?
जी। जी।
मैंने कहा लाइव बातें ऐसे नहीं बताई जाती, स्वामी जी भी यही बोलते हैं।
जी।
मैंने कहा आप उनका वहाँ जाओ चैनल पे सब कुछ मिल रहा है उनका ईमेल, फ़ोन नंबर, संपर्क कीजिए उनसे।
जी। जी।
अच्छा स्वामी जी, ये जो एक भाई ये अपना मोमिन भाई जुड़ा था, पहले तो इसकी डीपी पे मेरे को सवाल है कि इसने डीपी क्या लगा रखी थी? बड़ी अजीबो-गरीब सी गरीब सी डीपी लगा रही थी।
ब्लैक होल ब्लैक होल वो ब्लैक होल ब्लैक होल लगा रखा था, तो मैंने उसको वही बोला, मैंने कहा आपने बहुत अच्छी बहुत अच्छा तुलना की अपनी विचारधारा का, आपकी विचारधारा मानवता के लिए ब्लैक होल ही है, सबको खा गई, सारी मानवता को खा जाएगी। जी।
और स्वामी जी, ये बोल रहा था, मैंने म्यूट लगाया था, मैंने कहा स्वामी जी जब आदेश करेंगे तो मैं बोलूँगा। तो ये बोल रहा था कि डोंट जज इस्लाम बाय मुसलमान, मतलब मुसलमान के कार्यों को देखते हुए इस्लाम को जज नहीं करो। अरे भैया हम करते ही नहीं, हम तो आपकी स्क्रिप्चर्स को देखते हुए करते हैं, स्क्रिप्चर्स की बात बताते हैं, वहाँ जाके डिफेंड करो ना जहाँ आपके स्क्रिप्चर्स खोल-खोल के बयान की जा रही है।
फिर किसको करो? हाँ। जी।
वहाँ क्यों नहीं जा रहे डिफेंड करने के लिए?
जी।
वहाँ तो आपसे डिफेंड होता नहीं।
जी।
और स्वामी जी आपने एक बात बोली, मैं तो सारे पेज पे नोट करता रहता हूँ, बोलने का मौका मिलेगा तो बोलूँगा।
जी।
आपने बोला ये कौन-सा धंधा है? तो मैंने नोट किया, मैंने इसको थोड़ा-सा राइम दिया। मैंने कहा धंधा गंदा है पर धंधा है ये, ठीक है?
हम्म।
जो भी आपने जिसके बारे में बोला गंदा है बट धंधा है ये।
जी। धंधा है रे गंदा है लेकिन धंधा है, और इसीलिए चौराहे पर अब्दुल शर्मिंदा है।
और माँगते इसलिए ये चंदा है, ठीक है? और दूसरों को सुपर चैट की बात बोलते हैं।
चंदा है जी।
और ये बोल रहा है, हमारे भाई ने एक अच्छा इसको बोला, ये मतलब कि शादी वगैरह के बारे में अ, लेडीज़ के बारे में बोल रहा है। अरे भैया भाई मेरे स्वामी जी को भी मैं बोलता हूँ, ऐसे डंगरों को लॉजिक देना ही नहीं।
<coughs>
लॉजिक उसको दो जो कोई ढंग से बात करने वाला।
नहीं नहीं।
इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछो। कल भरत भाई की स्ट्रीम में गया, एक्स मुस्लिम भरत भाई, स्वामी जी आप तो जानते हो, आपके साथ भी वो बात हाँ, बहुत अच्छे।
बिल्कुल। जी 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 भारत भाई बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, और पूरा परिवार उनका बहुत लिबरल था, सेक्युलर था, और इसी वजह से वो फिर धीरे से बन गए हैं। जी। जी बोलिए।
और साहिल भाई के साथ वो 2 स्ट्रीम में उन्होंने वो किया है कि भाई कि अ, भारत में इस्लाम कैसे फैला, मंदिरों को तोड़ना वगैरह सारा ये इनका मुगलों का बताया। तो कल मैं नाइट को उनके साथ जुड़ने का मौका मिला, तो वहाँ पर मैंने भरत भाई को बोला, मैंने कहा रेफरेंस नहीं देने का इनको, वो मोमिन जुड़ा हुआ था।
जी। जी।
मैंने कहा भाई तू ये बता क्यों आए यहाँ पर?
जी। जी।
क्यों आए? किसी के घर में बिना बुलाए जाना ये तहज़ीब है तुम्हारी? ये मैनर्स हैं?
बिल्कुल।
क्यों आए? क्या लेने आए? बड़ी-बड़ी बातें भीख माँग के खाते? क्या लेने के लिए आए? अंब लान लिए आए थे? की लैन लिए आए थे? किसने बुलाया तुम्हारे को? अरे बाकी रेफरेंस छोड़ो, कहाँ किस कालखंड में क्या हुआ, क्या हुआ नहीं हुआ। तुम आए क्यों यहाँ पर पहले ये बताओ, क्या लेने आए भाई यहाँ पर? किसी के घर में बिना बुलाए जाना लात पड़ेगी तुम लोगों को।
वो वो मोमिन भाई जुड़ा है, मो, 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 मोमिन भाई जुड़ गए हैं, तो मैं च- चाहूँगा कि मोमिन भाई आप आपका तशरीफ इधर, आपका तोहफा इधर कबूल है, और आप बिल्कुल, आप स्वागत है आपका जी, बहुत स्वागत है हृदय की गहराइयों से जी।
हाँ। बोलिए भाई।
जी कबूल है, कबूल है, तोहफा कबूल है जी।
जी। जी, आपने अभी कुछ बात बोली थी, उसका जब मैं रेफरेंस देने लग गया, आप एकदम ही से भगा डाले मेरे को।
नहीं वो तो बिल्कुल, तो वो डरेंगे नहीं, आप लोगों को भगाया जाता है हर जगह से, क्यों कारण है उसका?
इतना मत डरिए। सही बुखारी सुनिए, सही बुखारी
आपने मंशा जाहिर की थी चोरी की, तो मैं मेरे को घबराहट हुआ कि एक चोर उचक्के के साथ।
जब आप क्या जवाब ही नहीं बचेगा, जब आप जवाब ही नहीं बचेगा तो ऐसे ही भगाएँगे।
जी। तो आप चोरी कर लेंगे, आप चोरी कर लेंगे।
रुकिए, सही बुखारी
<laughs> क्या बात है, क्या बात है। बताइए क्या चोरी करना चाहते हैं आप? जी मोमिन भाई, क्या चोरी करना चाहेंगे आप?
जी अभी आपके स्ट्रीम में एक बंदा जुड़ा हुआ था, बहुत बड़ी बात उन्होंने कह गई कि लड़की की कंसर्न नहीं होनी चाहिए, शादी हो जानी चाहिए, हो सकती है। तो मैं उसको जो है ना सही बुखारी 6946 रेफरेंस देना चाहता हूँ, वो जाके पढ़ लेना और अपनी
अरे ये मदरसे में पढ़ाओ ना मौलवी को, ये यहाँ, यहाँ, यहाँ क्या मदरसा खोल रखा मैंने? आप यहाँ गंदी गंदी चीजें पढ़ाओगे, वहां वहां पढ़ाओ मदरसों में, यहाँ यहाँ फालतू की बातें मत कर जा।
उनकी कंसर्न पे।
यहाँ कोई मदरसा खोल के रखा मैंने, मदरसे की बातें यहाँ करोगे फिर? हाँ, हर कुछ किताबें गंदी संदी कुछ बातें उठा के ला रहे यहाँ पे रख रहे।
अरे!
हाँ, मतलब ये स्ट्रीम घर वापसी का है।
स्वामी जी इतनी गंदी बातें। <laughs>
और तो वो बोला अब करूंगा तेरे साथ गंदी बात, ऐसा नहीं चलेगा, ये नहीं हो, ई, ई नहीं चलबे।
गंदी बात, ये नहीं चलेगी यहाँ गंदी बात।
<laughs> ये होनार नहीं। <laughs> जी, और ये हमारे साथ सनातन शंकर जी भी आप बहुत बड़े हमारे आदरणीय हैं, बहुत बड़े समाज सेवक हैं।
<laughs> सनातन शंकर भाई आए हैं। हाँ, स्वागत है।
जी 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 शंकर जी,
नमस हाँ जी, नमस्कार स्वामी जी, बहुत-बहुत आभार।
बहुत खुश रही। कैसे हैं आप?
हाँ जी, बस बढ़िया जी, बढ़िया।
कितने दिनों के बाद आज आपको देखा। जी
हाँ, काफ़ी दिनों के बाद थोड़ा टाइम लगा। मैंने कहा आज स्वामी जी के चैनल पे चलते हैं।
जी।
आज का टॉपिक बहुत ही बढ़िया आपने अ, चूज़ करा स- शकील मियां की घर वापसी।
36 लोगों ने, थ-, 36 लोगों ने आज घर वापसी किया और शकील सूर्या बनाया आज। और हालांकि उनके वहां पर ने, नेटवर्क नहीं है इसलिए वो जुड़ नहीं पा रहे थे।
बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। हुँ।
उनको कोशिश किया हमने थोड़ा जोड़ने का, लेकिन थोड़ी देर ही जुड़ करके वो चले गए।
हाँ जी, हाँ जी।
और उनको जी, तो अब ये यहाँ पर देखो मैं घर वापसी खुलवा रहा हूँ और वो मुल्ले मौलवी यहाँ पे आके मदरसा लगा रहा है कि ये हदीस में ये, अरे तुम तुम्हारी अम्मियों को सिखाओ, वो आए थे यहाँ, क्यों मुझे सिखा रहे दादा?
वो मदरसा लगा रहे हैं।
<laughs> ये दिमाग बंदी करवा रहे हैं यहाँ पर, आप घर वापसी करा रहे हो दिमाग बंदी, गंदी बातें
हाँ हाँ
ये दिमाग बंदी
बिल्कुल।
लगा रहे हैं।
करा रहे हैं।
<chuckles>
<laughs> जी जी सनातन शंकर जी बताइए आप कैसे और क- आज आपको कैसा लग रहा है कि इतनी बड़ी संख्या में आज अ, मुस्लिम लोग इस्लाम छोड़ रहे हैं?
नहीं, नहीं, ये ये मैं मैंने जैसे ही सुना सुना आपकी स्ट्रीम सुनी मैं मतलब मैंने सोचा आज आज स्वामी जी के चैनल पे चलते हैं और मैं अभी-अभी बस पहुँचा ही था, आपकी स्ट्रीम देख रहा था, तो ये जो भी 36 लोग घर वापसी करी है, ये बहुत ही बड़ी अ, अचीवमेंट है और इन लोगों को घर वापसी का मतलब समझाना पड़ेगा, इनको घर वापसी का मतलब समझ नहीं आ रहा है, कि जब कोई सुबह का भूला शाम को घर लौ- लौट के आता है, उसको बोलते हैं घर वापसी, ठीक है?
जी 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 बिल्कुल नहीं आप जी
यहाँ कोई कन्वर्जन नहीं हो रहा है। यहाँ कोई मोमिन का the- religion परिवर्तन नहीं हो रहा है, बल्कि उसको स- उसके सही रास्ते पर जो लाया जा रहा है।
जी हाँ।
तो अभी जो मोमिन भाई आए थे, उनको यही चीज़ समझनी चाहिए कि घर वापसी का मतलब क्या है।
बिल्कुल उनको मतलब नहीं, वो तो यूं बोला कि हम तो फट जाएंगे, हम तो पॉप, मैंने बोला पॉपकॉर्न जैसे फट रहा हो तो बोला हम तो पॉपकॉर्न जैसे ही फटेंगे।
हाँ।
अब आप बताओ जो अपनी तुलना पॉपकॉर्न से कर रहा है <laughs> तो वो क्या कितना।
और आपने संविधान की किताब भी दिखाई इनको।
और मैंने यूं बोला, यूं बो, हाँ अरे यूं क्या बोल रहा है, बोले अगर मैं चोरी करना चाहूं तो, तो मैंने कहा तू चोरी क्यों कर भैया, तू तो पहले से ही चोर है।
हाँ जी।
<laughs>
जैसे चोर है। <laughs>
या लाइव में लाइव में बोल रहा अगर बोले मेरी इच्छा चोरी करने की हुई तो मतलब आप इच्छा भी हो रही है तो सेवा करने की इच्छा हो, आपके मेरे मन में कुछ आएगा क्या करे तो समाज को खाना खिला दो, कपड़े पहना दो, गरीबों को अन्न दे दो।
जी। सही बात है।
वो यूँ कह रहा मेरी इच्छा होगी चोरी करने की, तो क्या आप मुझे करने देंगे? तो मैं इनकी देख तेरे मन के अंदर क्या है बसा है।
स्वामी जी इनका पता क्या है अ, सनातन शंकर भाई, इनका पता
हाँ। हम्म।
हाँ जी।
क्या है, ना खाता ना बही, जो हमने कह दिया वही सही।
वही सही, हाँ, हाँ, हाँ।
हाँ।
इन इनको ये बोलो कभी आपने अ, जानवरों को कभी खाना खिलाया है? बंदरों को बंदरों को कभी चने खिलाए हैं उनको?
जानवर को खाना बना के खाया।
हाँ। हाँ, हाँ, उन्होंने कभी किसी अप इंसान के अलावा कभी किसी हाँ जी।
एक कबूतर, जी सनातन भाई बिल्कुल, मैं आपको क्षमा चाहूँगा रोका बीच में।
हुँ।
एक बार एक कबूतर वो इधर मंदिर में था, दाने वाने चुगता था और मंदिर में बात चल रही थी, सत्संग चल रहा था, सात आठ दस लोगों का बैठे बैठे बात कर रहे थे।
हुँ। हुँ।
तो जब मंदिर में सत्संग चला, बात हुआ, तो वहाँ पर ये चर्चा चल रहा था कि समाज बहुत अच्छा है, सभी लोगों को मिलजुल के रहना चाहिए, किसी के प्रति द्वेष भावना नहीं रखनी चाहिए, सभी समान है।
जी। हेलो।
कबूतर ये बातें सुन करके बैठ गए जाके मदरसे पे। उधर मौलवी जी ने फर्स्ट क्लास उसको जो पकड़ा है और उसको जीवा करके और उसको फ्राई करके खा लिया। कबूतर का सारा ज्ञान धरा का धरा रह गया।
अरे!
तो वो वही स्थिति हो गई कि ये ज्ञान सीमित नहीं है, लेकिन दुष्ट लोगों पर भरोसा करना बंद कर दो।
अरे! अरे!
और वो मोमिन भाई फिर से आए हैं यहाँ पर तोहफा, जी जी आपका तोहफा कबूल है, जी जी सनातन शंकर जी, जी
जी
हाँ जी।
तोहफा कबूल कीजिए
आपके पास, जब आपके पास आर्ग्यूमेंट के जवाब खत्म हो जाए तो ऐसे ही भगाते हैं आप लोगों को।
पूरा।
सुनिए, चलिए अभी छोड़िए ये सब।
बिल्कुल, आप लोगों को तो कब से भगा रहे पर मान ही नहीं रहे। हमने पाकिस्तान बना दिया कि जाओ रे जाओ रे जाओ रे, जाता नहीं ना तुम, इसीलिए तो फिर भगाना पड़ता।
<clears throat> जी, मैं यही कह रहा था कि अ अ, हम जब देखो आज सुबह ही मैंने एक जगह पे गया, वहाँ पे काफ़ी बंदर थे और लोग उनको अ, अलग-अलग चीज़ें दे रहे थे, कोई केले बाँट रहा था और वो बड़े प्यार से खा रहे थे। तो एक बीच में शख्स थे, उन्होंने कहा मैंने कहा ये केले ही क्यों बाँटते हैं इनको? तो वो कहने लगे कि जो बंदर है ना वो कभी भी अ, मतलब किसी जीव को मार के नहीं खाते हैं। बंदरों की एक आदत है वो शाकाहारी होते हैं। बंदर शुद्ध शाकाहारी जीव है और वो नेचुरल जो क- करेंगे वो प- पेड़ों की पत्तियाँ, कोपलें खाएँगे।
जी। जी।
आप उनको अ, केले दोगे वो केले खा लेंगे, लेकिन आग उनको उनको अगर आप किसी का माँस दोगे खाने को वो कभी नहीं खाता है बंदर, वो उसका नेचुरल अ, क्वालिटी है। फिर मैंने एक वीडियो देखा था ज़ाकिर नाइक का जिसमें वो अ, ये प्रूव कर रहा था कि जो मैमल्स हैं, उनके जो दाँत हैं वो माँस भक्षण के लिए बनाए गए हैं। तो मैंने कहा ये ज़ाकिर नाइक तो ऐसे कहता है कि जो जो आदि मानव थे वो तो माँस खाते थे। मैंने कहा हमने पढ़ा हुआ है कि जो आदि मानव थे वो कंद-मूल खाते थे।
हम्म।
तो जो इंसान की जो नेचर है वो भी माँस भक्षण का नहीं है।
और हमारा जो अ, सनातन धर्म है वो भी यही कहता है कि आपको अ, हम जब मंदिरों से बोलते हैं ना कि भैया प्राणियों में सद्भावना हो, ये चीज़ आपके इस्लाम में है क्या?
जी जी। हम्म।
आपके इस्लाम में क्या ये लिखा होता है कि प्राणियों में सद्भावना हो? आप इस चीज़ का जवाब दो। लोग इसलिए Ghar wapasi कर रहे हैं।
ये कहते हैं कि प्राणियों को खा के अपने में भावना हो अच्छी।
हाँ, हाँ, इनका उल्टा है।
<laughs> प्राणियों को खाने की भावना हो।
स्वामी जी चले गए ये भाई?
नहीं नहीं, अ, कहाँ, कहाँ चले गए हो?
ये भाई चले गए?
अभी अभी थे यहाँ पर।
बैक स्टेज पे है, देखिए थोड़ा।
नहीं नहीं, इधर कोई, कोई सी स्टेज पे नहीं है ये, फाइनल स्टेज पे डायरेक्ट, डायरेक्ट हूर के पास ही जाएंगे अभी।
तो चलो ये आएँगे ना, तो ये मेरे जुड़ने से पहले थोड़ा बोल रहे थे स्वामी जी।
आ, स्वामी जी मैं ना एक बात बोलना चाह रही हूँ। जैसे अभी मोमिन भाई ये बोल रहे थे कि मुसलमानों की फीलिंग्स होती है, तो क्या इन्हें फीलिंग्स हम हिंदुओं की नहीं देखती हैं?
जी।
इन्हें दिखती नहीं है क्या? ये आए दिन इतने सारे क्राइम करते हैं तो तब इनकी फीलिंग्स कहाँ चली जाती हैं?
हम्म।
जी।
पूजा बहन, एक बात मैं भी क्वेश्चन रख दूँ, अगर वो मोमिन भाई दोबारा आएगा या कोई आएगा, सनातन भाई, स्वामी जी, पूजा जी, पूछिएगा ज़रूर, अगर मैं नहीं भी रहूँगा तभी भी पूछिएगा कि ये बड़ी-बड़ी अभी मेरे बारे में कोई ऐसे बातें करते हैं ये भाई कि औरतों के हुकूक, जिनकी घर वापसी स्वामी जी करा रहे हैं। तो भाई एक बात बताओ, पहले तो आप औरतों की हकूक की, उनके अ, राइट्स की बात छोड़ दो, पहले आप बताओ ये औरत वर्ड का मतलब क्या है? मेरे को तो सिंपल तुमको कोई लॉजिक नहीं देना।
जी राम राम।
हैं?
अपन तो सुन भी नहीं, इतना गंदा सुन।
अवरा से निकला है। स्वामी जी जो आपके फर्स्ट टाइम जुड़े होंगे, जो पहली बार सुन रहे होंगे, मैं उनके लिए स्वामी जी आपके इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से बोलना चाहता हूँ।
जी।
मेरा प्लेटफॉर्म है वैसे तो ये मेरा है, ठीक है?
जी।
मैं अपने प्लेटफॉर्म स्वामी जी के प्लेटफॉर्म के माध्यम से बोलना चाहता हूँ, औरत वर्ड का बता दो तुम लिटरल मीनिंग क्या है?
जी।
न्यूडिटी है कि नहीं है?
<coughs>
अवरा से निकला है कि नहीं है? शर्मगाह मतलब इसका है कि नहीं है? और जो तुम निकाह को शादी मैरिज के साथ जोड़ते हो, जोड़ना बंद करो। निकाह का मतलब है सेक्सुअल इंटरकोर्स, दैट्स इट, ठीक है?
इंटरकोर्स हराम, हराम वासना,
इसको डिफेंड करो, फिर बाकी रेफरेंस बाद में मांगना।
हलाल वासना।
बिल्कुल, बोलिए स्वामी जी और बाकी कोई बोलना चाहता।
जी नमस्ते स्वामी जी।
जी कौन है? अच्छा ये अपने जी देखिए ये यहाँ पर हमारे साथ में आ, सूर्या जी, एक और सूर्या जी हैं, इनकी भी अम्मी, अम्मी के साथ ये सेम प्रॉब्लम है। रुद्रा, रुद्रा जी माफ करना, रुद्रा, रुद्रा, रुद्रा जी, तो ये राजेश नाम क्यों लिखने लग गए?
अरे देखिए मेरा बहुत सारा नाम है, ठीक है।
कि सही देखना, फिदाइन विदाइन तो नहीं हो इधर कहीं हमारी स्ट्रीम में बम ब्लास्ट हो जाए।
<laughs>
हाँ हाँ, कहीं भी फट सकते हैं, इनका कोई वो नहीं है।
नाम तो इनका अच्छा रुद्रा आ गया अब।
हम्म।
हुँ।
हाँ।
नहीं वो जी तो रुद्रा जी क्या चक्कर, नाम क्यों बदल लेते, क्या क्या लफ- लफड़ा क्या?
हाँ। अरे नाम छुपा नाम छुपाइए नहीं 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 देखिए ओरिजिनल नाम नहीं पता चलनी चाहिए किसी को, ठीक है।
क्यों ऐसा कि क्या क्या कर दिया आपने ओरिजिनल?
डेंजर होता है भाई इस्लाम में, इस्लाम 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 में बो- बोलने से पहले भाई डेंजर होता है, ठीक है स्वामी जी। कोई मोमिन देख लेगा आसपास में।
क्या होता है इस्लाम में?
एक्चुअली मैं डेंजरस होता है बोलने, मतलब अपना पूरा प- परिचय दे के बात करना।
क्यों क्यों डेंजरस होता है? अब डर क्यों रहे? मैं यहाँ बैठा हूँ ना, हम लोग आपके साथ हैं, डरो मत।
आप आपका
बताइए, डरो मत, डर क्यों रहे? किधर भी आप भारत, आप
नहीं नहीं, आप तो आप लोग के साथ तो बहुत लोग होंगे ना।
तो आपके साथ ही हो सारे लोग, ये मान लो मेरे जितने भी लोग हैं सब आपके साथ, आप बेफिक्र होके घर वापसी करो। आपकी अम्मी को भी बोलना स्वामी जी ने इनविटेशन भेजा है, तो सुन रही हो ना रुद्रा की अम्मी, आप भी घर वापसी कीजिए। जी जी बोलिए रुद्रा भाई।
हाँ, अम्मी को जरूरत नहीं है घर वापसी की, उसको छोड़िए, उनका कोई वो नहीं है।
क्यों, क्या हो गया, क्या प्रॉब्लम है अम्मी को, क्या दिक्कत है?
नहीं मतलब ऐसा ऐसा कोई वो नहीं है कट्टरता, उनको भी नहीं पता, हम बताना भी नहीं चाहता, हटाओ छोड़ो उनको, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं।
तो हुआ क्या मेरे को बताओ।
नहीं मतलब ऐसा कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, मतलब कि ऐसा मतलब गाली वाली ऐसा कुछ वो ऐसा घृणा नहीं है उनको, ठीक है। हिंदू लोगों से अगर हिंदू से घृणा होता तो कोई शादी थोड़ी करता, ये भी सोचिए।
हम्म।
मतलब मोमिन वाला जो
वो तो लव मैरिज किया आपके पापा से, लव मैरिज किया ना उन्होंने?
हाँ हाँ हाँ।
तो थोड़ा सा टेक्निक आप बताएँगे कि क्या हमारे लोग भी सीखें कि कैसे, मतलब आपके पापा ने कभी किस्सा सुनाया हो कि ऐसे मैंने आपकी मम्मी को ऐसे प्रपोज किया था ऐसे, तो यहाँ जी।
देखिए ये एक्चुअली डेंजरस चीज है और मैं बता दे रहा हूँ।
अरे बताओ ना, बताओ यहाँ पर।
हाँ, अगर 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 आप क, अगर क, मैं ना अपने जो नाना के घर में अब नहीं गया हूँ मैं अभी तक।
हाँ हाँ हाँ।
<laughs> वो खतरनाक होता है,
<laughs>
स्वामी जी सॉरी पर
वो बहुत डेंजरस।
बताओ बताओ।
मैं ना म्यूट में हँसता रहा हूँ।
हम लोग हम तो हम हम
आप आप ये ट्रिक सिखाओ, आप ये ट्रिक सिखाओ पूरी दुनिया को और हमारे हिंदू बच्चों को कि आपके पापा ने कैसे मतलब अ, इतने कट्टर खानदान की लड़की कैसे लेके आए।
अरे
बताओ बताओ, ये तो बहुत बढ़िया है, इस पे तो बॉलीवुड वाले पिक्चर बना देंगे जी, बॉम्बे से भी सुपरहिट पिक्चर बनेगा जी, बताइए।
अरे देखिए अ, ओ, पसंद आया था। मेन चीज है ना, मेन मेन वहाँ क्या हुआ कि अ,
हाँ। आपके नाना गुंडे होंगे बहुत बड़े, चोर चोर।
शादी तो नहीं, गुंडे नहीं थे, वो कट्टर मोमिन थे। तो वो हम लोग स्टेट छोड़ दिए, दू, दूसरा स्टेट चेंज कर दिए, स्टेट चेंज करना पड़ा।
हाँ वही वही चोर उचक्के गुंडा।
<laughs>
जी। और फिर आप, आपको कैसा लगता है मतलब कि आपके पिताजी ने इतना महान कार्य क- किया, आपकी अम्मी को वहाँ से लेकर के आ गए कट्टर गुंडे लोगों के बीच में से, ये तो गजब की बात हो गई है।
हाँ, तो मैं अभी तक मैं देखा हूँ लेकिन क्या नहीं। हाँ हाँ अरे हिम्मत चाहिए।
तो अब तो हम कह सकते कह सकते हैं कि अब तो बिल्कुल बहुत कितनी बढ़िया बात है कि देख लो यहाँ पर ऐसे ऐसे वीर योद्धाओं के बच्चे भी सनातन शंकर जी देखिए कितनी बड़ी बात है।
हाँ। अ, लेकिन बहुत डेंजरस होता है, मैं बता दे रहा हूँ मैं।
हाँ जी, हाँ जी।
<laughs> हाथ लग गए ना तो
नहीं नहीं होगा, आप भी करो, आप भी, आप भी ऐसे किसी मुस्लिम मोहल्ले में जाओ।
अरे स्वामी जी आ, आप बिलीव आप बिलीव नहीं करेंगे।
हाँ।
आपके हाथ में अगर कलावा है, ठीक है, वो देख लेंगे ना, और आप अगर प, अ, बीच में मतलब अकेले पड़ गए तो वो लोग जीत कर देंगे इसको खोलो बोल के।
हाँ।
ऐ, ऐसा कट्टर होता है। आप कभी गए होंगे तो ऐसा।
अरे हम हम जहाँ निकल जाते हैं ना वहां पर लोग उतार लेते हैं उनके माथे पे वो छेद लगी जो पहन के रखते हो, ठीक है।
अ,
<laughs> वो ट्रिक लेकिन
हाँ
सही सही बात है।
पापा ट्रिक ट्रिक वो ट्रिक पापा से पूछ के आना।
और देखिए
और मैं तो चाहूंगा कि आपके पापा एक दिन स्ट्रीम में ज्वाइन करें और वो बताएं कि किस प्रकार से मेरे हिंदू युवाओं को ये ट्रिक चाहिए, कि क्या ट्रिक है वो ऐसी। जी।
देखिए इसमें जो है ना म-
जी। हाँ।
जी।
महिला का ज्यादा योगदान होता है, ठीक है। अगर उनका
आपकी तो आपकी मम्मी को लेके आओ फिर स्ट्रीम में, ताकि मुस्लिम बच्चियां उनसे प्रेरित हो।
हाँ, ये पॉसिबल नहीं है अभी, ठीक है, वो सब छोड़िए।
चलो वो बात बात छोड़ते हैं, आप बताइए, आप आप आज यहाँ आए हैं तो आप सच्चाई बताइए कि इस्लाम के अंदर कितनी कट्टरता है।
हाँ। देखिए कट्टरता ये है कि वो खून का रिश्ता भी खून नहीं रहता है फिर, ठीक है, वो पानी हो जाता है खून, इतना समझ जाइए। आप लोगों ने बहुत सारे एक्स मुस्लिम की स्ट्रीम भी किए होंगे, तो ज्यादातर इंटरव्यू में देखिए उन लोग बताते होंगे कि घर छोड़ना पड़ता है।
बाप रे। हम्म।
हाँ, तो ये तो कॉमन सी चीज है, आप रह ही नहीं सकते।
कॉमन है।
अगर कोई छोड़ दिया, दीन छोड़ दिया मतलब, तो फिर अ, मान च- मान के चलिए कि ये तो कुरान में भी आता है ना कि वो तो अगर कोई काफिर हो जाए तो उसको या तो मार दो या तो फिर घर से निकाल दो, मतलब अपने माँ बाप से भी घृणा करने का आदेश दिया है उसमें काफिर, अगर उसका बच्चा मोमिन है और उसका माँ बाप काफिर हैं तो।
बिल्कुल। हम्म, जी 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 रुद्रा जी।
ये तो का काफ़िर का गुनाह गुनाह भी बता दो ना।
बिल्कुल बिल्कुल रुद्रा जी, और ये आपने बहुत अच्छी बात यहाँ कही। अ- अब तो हमारे सनातन शंकर जी कुछ कहना चाहेंगे इस पर, और मैं चाहूंगा कि सनातन शंकर जी बिल्कुल आप अपनी बात पूरी रखें।
काफ़िर का क्या गुनाह है? हाँ जी।
जी।
हाँ जी। तो मैं ये बोल रहा हूँ कि काफ़िर का मतलब क्या है? काफ़िर का गुनाह क्या है? ये आज तक समझ में नहीं आया। काफ़िर का क्या गुनाह है?
सर मैं बताऊं मैं बताऊं सर आपको काफिर का गुनाह कुरान में आता है कि जो काफिर है वही जालिम है और वही जुल्म करता है।
हुँ। हुँ।
तो अगर अगर कोई मोमिन बोले कि आप बहुत का, बहुत जुल्म करते हैं, जैसे कि पाकिस्तान वाले नहीं बोलते हैं कि यहाँ पर मुस्लिमों पे बहुत जुल्म होता है, तो एक्चुअली जुल्म यही है कि हम लोग काफिर हैं।
सबसे बड़ी दिक्कत बात है कि हम लोग
मतलब मतलब काफ़िर काफ़िर पहले हैं और काफ़िर लगने के बाद मतलब बाय डिफ़ॉल्ट ज़ुल्म कर दिया, चाहे किसी ने
बाय हाँ, बाय डिफ़ॉल्ट बाय डिफ़ॉल्ट जुल्म है ये। मैं आज साहिल भाई की स्ट्रीम में भी जुड़ा था, तो मैं उनसे पूछा था मैं, कि उन्होंने बताया कि वही तो ये लॉज अगर कोई अ, मान के चलिए कि जैसे कि ये अल जज अल जज़ीरा, जलजीरा वाला जो वो नहीं रहता ये न्यूज़ चैनल, उसमें देखिए हमेशा हर बार जो है ना, वो ज्यूज़ को हमेशा ऐसे दिखाएगा जैसे कि वो लोग ऑप्रेस कर रहे हैं पैलेस्टीनियन को।
तो फिर हुँ।
लेकिन अभी भी देखिए 7 लोग 7 ज्यूज़ को मार दिए थे और वहाँ पर सेल सेलिब्रेट कर रहे थे, पटाखा फोड़ रहे थे। अब वहाँ पर ये चीज़ नहीं दिखाया था मतलब वो लोग डिप वो लोग मान के चल रहे हैं कि जो काफ़िर है, वो ज़ालिम है, वो ज़ुल्म करता है, अकॉर्डिंग टू कुरान वो सही बा वो सही बोल रहे हैं अभी, ऐसा। वो लोग
हाँ, पर वही है ना, तो इसीलिए तो Ghar wapasi करा रहे हैं क्योंकि अ, खाली काफ़िर होना ज़ुल्म है वहाँ पर, ठीक है?
हाँ, हाँ। हुँ।
लेकिन हमारे में तो ऐसा नहीं है। जिस जिस घर वा जिस घर में आप आपको वापस लाया जा रहा है, उस घर में आपकी मान्यता क्या है, आप किस ईश्वर को कैसे पूजते हो, उससे कोई मतलब नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
आप कंपेयर मत करिए। हाँ।
आप अपनी विचारधारा को लेकर चल सकते हो और आपको सिर्फ़ इसलिए मारा या भगाया नहीं जाएगा कि आपकी अ, पूजा पद्धति क्या है। यही सबसे बड़ा जो है वो है।
जी।
अभी मैंने एक स्क्रीन शेयर करा है, स्वामी जी थोड़ा इसको शेयर कर दीजिए। ये थोड़ा-सा दिखाना ज़रूरी है कि कि भैया आप देखिए ये है ये है आप बोलते हो ना हिंदू धर्म क्या है, ये है धर्म।
जी मैं कर देता हूँ जी। जी। इसको थोड़ा जूम जूम बढ़ा दीजिए, जूम कर दीजिए।
हाँ, इसको मैं थोड़ा ज़ूम कर देता हूँ और जो मेन चीज़ है वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये है। अब यहाँ पर ये संस्कृत तो आप पढ़ लिए ना मैं हाँ।
हाँ, मनुस्मृति का श्लोक है ये।
धृति क्षमा दयस्तेयम
हाँ, धृति क्षमा दमः
शोचम इंद्रिय निर्गृहम या
शौच
निग्रह
धीर्विद्या सत्यम क्रोधो दसकम धर्म लक्षणम। तो धर्म
दस
हाँ, इसको तो मैं क्लास
मानवता का धर्म मानवता का
लक्षण धर्म।
हाँ, स्कूल में ही पढ़ा हूँ मैं।
धर्म ये लिखा हाँ जी, हाँ जी, ये लिखा हुआ है मानव धर्म के 10 लक्षण हैं।
हुँ।
तो ये देखो ये यहाँ पर काफ़िर-वाफ़िर की चीज़ नहीं है।
हुँ, हुँ।
अगर ये देखो पहला लिखा हुआ है क्षमा, दूसरों के द्वारा किए गए अपराध को माफ़ कर देना, क्षमाशी क्षमाशील होना। तो जब आप Ghar wapasi करोगे, तो आपके अंदर ये क्वालिटी आ जाएगी। ठीक है?
हुँ, हुँ।
अपनी वासनाओं पर नियंत्रण करना, मतलब आपकी जो वासनाएँ हैं काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ये आपके अंदर खत्म हो जाएँगी। चोरी नहीं करना, अभी ऊपर शख्स कह रहे थे कि मेरा मन करेगा चोरी करने का तो मैं कर पाऊँगा नहीं चोरी करना चोरी नहीं करनी है आपको।
जी।
अपने अंदर और बाहर की शुद्धता रखनी है, शुचिता का मतलब है, शौचम का मतलब है अंदर और बाहर आपको सफाई रखनी है।
ठीक है?
जी।
इंद्रियों को बस में रखना। अपनी जो आपकी इच्छाएँ हैं, उनको अपने कंट्रोल पे रखना। बुद्धिमत्ता का प्रयोग करना। अधिक से अधिक ज्ञान की पिपासा मतलब आपको विद्या अर्जित करनी है, सही वाला ज्ञान, गलत वाला ज्ञान नहीं। ठीक है? सत्य, मन, क्रम, वचन से सत्य का पालन करना। क्रोध ना करना, आपको क्रोध नहीं करना है कि किसी ने ब्लास्फेमी कर दी, किसी ने बेअदबी कर दी, किसी ने अ, वो जो सर तन से जुदा आप बोलते रहते हो, तो वहाँ पर ये अप्लाई हो जाता है। कोई कुछ भी करे, अभी रामचरितमानस जलाया लोगों ने कि नहीं जलाया? पर कहीं दंगे हुए?
वो तो बहुत हाँ, नहीं हुआ नहीं हुआ।
क्या किसी का सर तन से जुदा हुआ?
गीता भी जलाया था इससे पहले। हाँ, नहीं हुआ।
तो ये ये देखो ये ये मानव धर्म के लक्षण मिलेंगे आपको, ये है घर वापसी। तो यही जिन जिन लोगों को मतलब समझ नहीं आता ना स अ, कि भैया घर वापसी करके क्या करेंगे? हम हमें क्या मिलेगा? ये रास्ता मिलेगा आपको, ये देखो ये है आपका पाथ, आपको इस पे चलना है।
हुँ, हुँ।
और और ये सिर्फ़ एक ही है ध दुनिया में धर्म जो है वो एक ही है। मज़हब, पंथ, संप्रदाय अलग-अलग हैं।
जी, सही।
तो हमारा बस यही है कि जैसे अ, 93.5 एफएम बजेगा, हमने बस इसका प्रचार करना है और संविधान को हम मानते हैं, स्वामी जी ने जो संविधान सबसे पहले दिखाया था।
हाँ।
और हमें य ये देखो यहाँ पर कोई काफ़िर नहीं है, अगर कोई झूठ बोलेगा तो हमें यहाँ नहीं लिखा होगा कि उसको मार दो। लेकिन ये उसको एक इंस्ट्रक्शन है कि आपको सच बोलना है। अगर कोई झूठ बोलेगा यानी कि वो अधर्म के रास्ते पे चल रहा है और अधर्मी को भी हमारे यहाँ मारा नहीं जाता है।
<clears throat> जी। जी।
अधर्मी को भी क्षमा करना, उसको माफ़ कर देना, उसको सही रास्ते पर लाना, ना कि मार देना। तो वहाँ पर क्या है काफ़िर बन जाओगे, तो काफ़िरों को तो भैया मार दो, काफ़िर तो निज्जस हैं, सबसे गंदी अ, अगर दुनिया में कोई अख़लाक या कोई कौम है तो वो काफ़िर हैं।
हाँ, हाँ। हाँ।
यहाँ पर ये चीज़ें मिलेंगी आपको, घर वापसी करके। आपको पूजा-पाठ कैसे करो, करो ना करो, वो आपके ऊपर है। लेकिन आपको इन चीज़ इन चीज़ों के ऊपर आपको चलना है, इन सारी चीज़ों पे आपको चलना है, बस।
अद्भुत अद्भुत, कितना प्यारा समझाया आप।
यहाँ पर अलग-अलग
बहुत गजब हमारे,
अ,
हाँ जी।
बहुत ही अद्भुत समझाया जी।
स्वामी जी और सनातन शंकर भाई, एक बात बोलूँ? सनातन शंकर भाई ने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया मतलब कोई अनपढ़ से अनपढ़ भी होगा ना, वो भी समझ जाएगा।
जी।
इतने प्यार से हाँ, उन्होंने समझाया।
वो भी समझ जाएगा।
तो सनातन शंकर भाई मैं आप ही की बात को आगे कंटिन्यू करूँगा, इन भाई से कोई मतलब मुश्किल क्वेश्चन नहीं पूछूँगा।
जी, स्वामी जी।
देखो भाई आपके यहाँ पर या जो भी सुन रहे हैं, स्वामी जी का सब सुनते हैं, म मोमिन सारे सुनते हैं, ठीक है? और मेरे को जगह-जगह पे बोलते हैं कमेंट पे एक्स मुस्लिम के वहाँ पर, स्वामी जी के चैनल के।
क्या बोलते हैं?
हाँ, मतलब कि हाँ, वहाँ जाते हो, स्वामी जी का चेला है, समीर का चेला, साहिल एडम का चेला, ऐसे ही है। पता ही है आपको स्वामी जी क्या बोलते होंगे, वो गंदी बातें थोड़ा ना बोलना है, ठीक है?
हाँ।
अभी एक बात बताऊँ स्वामी जी अ, किसकी थी यार अ, वो जो एक्स मुस्लिम देसी भाई अभी नए-नए पाकिस्तान के बने हैं, उनको तो जानते हो ना आप?
है ना?
जी जी जी।
हाँ, तो उनकी स्ट्रीम में एक भाई मेरे को लिख रहा है कमेंट सेक्शन में, उस टाइम तक उन्होंने मॉम अ, नॉन मोमिन्स के लिए नहीं किया था। मैं जुड़ा उनके साथ बात करके आया, मुन्ना भाई वगैरह उनके साथ। वो बोल रहा है कि आज के स्वामी जी की स्ट्रीम में आप आओगे कि नहीं आओगे?
अरे!
तो मैंने कहा भाई बिल्कुल आऊँगा स्वामी जी के वहाँ तो मैं पहले से जाता हूँ। तो देखो ऐसा होता है ना, देखो सनातन शंकर भाई मैंने आपका चैनल पहले से मैंने सब्सक्राइब कर रखा था, तब एक्स मुस्लिम में नहीं जुड़ा था, स्वामी जी से भी नहीं जुड़ा था।
जी।
लेकिन जब आप फर्स्ट टाइम आए मेरे साथ मैं भी था और एडम हमारे नबी एडम भी आए उस दिन, और उसके बाद आपने क्लिप काट के डाला, वो सारा स्वामी जी के चैनल का वो क्लिप काट के डाला, तो मेरे को नोटिफ़िकेशन मिला, तो नोटिफ़िकेशन पहले भी मिलते थे, लेकिन एकदम से ध्यान गया अच्छा ये वो सनातन शंकर भाई है।
जी। हाँ जी, हाँ जी। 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 जी, जी।
तो हम लोगों को आपस में चाहिए ये यूट्यूब, गूगल का क्या होता है, ये इनका क्या होता है, एक फंडा होता है, एल्गोरिथम जिसको बोलते हैं टेक्निकल लैंग्वेज में।
ओके। जी। जी। जी।
अगर हम एक दूसरे के चैनल पे जाके कमेंट करेंगे या जाएँगे इधर-उधर और नाम लेंगे ना, तो एक दूसरे को मिलेगा और जितनी भी पब्लिक इधर-उधर की होगी ना सबको जाएगा।
जी, जी।
इसलिए मैं सब भाइयों और बहनों को बोलता हूँ कि भाई हर जगह पे ऐसा किया करो, यहाँ से कॉपी करके स्वामी जी का लिंक कॉपी करके अभी लाइव चल रही है, दूसरे चैनल में पेस्ट करने में कितना टाइम लगेगा भाई और बहनों बताओ?
जी।
बताओ कितना टाइम लगेगा?
हाँ ओचम भाई ओचम भाई एक मिनट ये
वो दूसरे क्या सब अपने ही चैनल हैं, सारे
अपने ही मतलब
सनातन
चैनल अपने।
डिफरेंट चैनल।
शंकर ओचम भाई एक, एक सेकंड एक सेकंड ये सनातन शंकर भाई का नोटिफिकेशन ना मेरे पास भी आया था सेम उसी टाइम पे।
जी। जी।
हाँ, तो फिर मेरे को पता लगा कि ये सनातन शंकर भाई तो यार इनका तो मैंने पहले से कर रखा है, लेकिन स्वामी जी के साथ पहली बार मुलाकात हुई, लेकिन इनसे बात भी हुई उस दिन। लेकिन नबी साहब भी हमारे यहीं पर थे, एडम सीकर, लेकिन उस टाइम नहीं पता लगा।
जी।
जब इन्होंने काट के डाला मैंने कहा आहा! ये तो पता है। अच्छा सनातन शंकर भाई एक बात बोलूँगा जो आप इनसे बात कर रहे थे, इन भाई लोगों से मैंने वो औरत और निकाह का तो पूछ लिया, अब इनसे एक बात पूछा जाए कि यार कौन-सा गुनाह है जो आपका क्रिएटर माफ नहीं करेगा?
हाँ जी, हाँ जी।
वो तो गुनाह शंकर भाई वही है कि शिर्क।
काफ़िर होना। हाँ, शिर्क।
शिर्क शिर्क
शिर्क।
हाँ, शिर्क।
माफ नहीं करेगा।
हुँ, हुँ।
मतलब कि क्रिएटर के साथ कोई और मूर्ति पूजा हमने कर ली, किसी और को शामिल कर लिया, शिर्क करना मतलब शामिल करना अल्लाह के साथ, वो माफ नहीं करेगा।
दूसरे की पूजा करना।
मर्डर, रेप, झूठ, चोरी, डकैती, बड़े से बड़ा गुनाह माफ कर देगा। बच्चियों के साथ रेप करना माफ कर देगा, बच्चों के साथ रेप, सिर्फ क्या माफ नहीं करेगा? शिर्क। अगर ये एक इंसान अपने दिमाग से जो क्रिएटर ने सबसे ऊपर दे रखा है, सनातन भाई, स्वामी जी, पूजा जी, सनातनी भाई, अगर सोचो क्या ये बड़ा गुनाह है एक मूर्ति पूजा करना या शिर्क करना, किसी को शामिल करना, या ये इतने बड़े-बड़े इंसानी गुनाह है?
हुँ।
ये बात सोचनी चाहिए इन लोगों को, वो माफ नहीं करेगा।
बिल्कुल भी नहीं। हुँ, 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 हुँ।
यहीं पर इनका सब कुछ ध्वस्त हो जाता है, ब्लास्ट हो जाता है इनका सब कुछ।
बिल्कुल, बहुत बड़ी बात आपने कही।
बोलिए स्वामी जी।
ये ये बहुत बड़ी बात कही, सही सही बात है स्वामी जी क्योंकि ये जो अभी कही है ओम भाई ने बात कि भैया गुनाह कत्ल माफ़ कर दिया, सब कुछ माफ़ कर दिया और किसी बंदे ने अपने पूर्वजों का कोई फ़ोटो बना लिया और उस फ़ोटो को देखकर वो अपने पूर्वजों को या अपने उन एंसेस्टर्स को याद कर लेता है 2 घड़ी, तो वो गुनाह हो जाता है।
बिल्कुल।
और एक मैं आपको और बात बताऊँ, मेरे चैनल पे एक मोमिन ने कमेंट किया था एक बार कि भैया तुम लोग इतने सारे भगवानों की पूजा करते हो, तो मैंने उसको लिखा, मैंने कहा एक चीज़ बता कि क्या वो पावरफुल गॉड अगर वो वाक़ई में पावरफुल है तो क्या वो अपने क्या क्लोन नहीं बना सकता? क्या अपने आप को वो 2 या 3 या हज़ार नहीं कर सकता है? अगर वो वाक़ई में ताकतवर है और आप बोलते हो कि अल्लाह सबसे ताकतवर है और सबसे बड़ा है, तो क्या वो अपने रूप को 2, 4, 10 या 5000 या अरब या अनगिनत नहीं कर सकता? वो कहता नहीं कर सकता। मैंने कहा तो फिर वो पावरफुल कैसे हुआ? पावरफुल तो वो है ना जो अपने आप को हज़ार करोड़ बना सकता है। आप जि, आप जिस रूप में बोलोगे कि भगवान का ये रूप है, भगवान उस रूप में आ जाएगा, वही भगवान पावरफुल भगवान है। वो भगवान जो कहता है मैं इकलौता हूँ, मेरे जैसा कोई दूसरा बन ही नहीं सकता, वो वो पावरफुल नहीं है। वो उसकी यानी कि शक्तियाँ, उसकी जो पावर है वो लिमिटेड है, वो अनलिमिटेड नहीं है। जो बंदा अपने क्लोन नहीं बना सकता। हमारे अगर बोलते हैं जो हिंदुओं में कि भैया इतने गॉड हैं, वो इसलिए हैं क्योंकि हमारा जो गॉड है वो सुप्रीम इसलिए है क्योंकि वो अपने आप को हज़ार बना सकता है। वो कभी शिवजी बन जाता है, वो कभी राम बन जाता है, कभी वो इंसान बन जाता है। वो कहीं पर भी जा सकता है, उसके पास असीमित ताकत है, आपके में नहीं है। इसलिए आपको डर लगता है और आपने किताबों में वो चीज़ लिख दी कि भैया जो मेरे अलावा किसी और को पूजे, यानी कि वो एक ही है, उसकी पावर बहुत ही लिमिटेड है। ये मैं यहाँ पर स्वामी जी के चैनल से एक सबको बताना चाहता हूँ, इसको थोड़ा सा सोचिए। बहुत ही सिंपल चीज है कि अपने ए, जिस बंदे की पावर ही नहीं है वो अपने आप को कभी भी 2, 4, 10 नहीं बना सकता। तो एक ही शक्ति है जो सब जगह व्याप्त है, कण कण में, पल पल में भगवान है, आप उसको जिस भी रूप में पूजो जाए।
शंकर भाई, ये तो हमारी आइडियोलॉजी है ना कि जिस रूप में मानोगे उस रूप में पूरा कर दे।
नहीं नहीं भाई, बहुत सही बात कही है आपने।
पूजा जी, हाँ, अ,
जी।
बहुत, बहुत बढ़िया।
तो व- जिस रूप में मानोगे उस रूप में मैं आपकी मनोकामना पूरी कर दूँगा। लेकिन शंकर भाई, आपने इनका सुना है कि ये लोग, इनका तो क्या बोलता है क्रिएटर अल्लाह जो भी है, वो ये बोलता है कि अगर दो गॉड होते, दो क्रिएटर होते या मल्टीपल क्रिएटर होते तो वो आपस में लड़ते रहते।
जी।
अब सोचो, वो ये भी बोल रहा है कि दो तीन क्रिएटर होते और आपस में लड़ते रहते, यानी कि एग्जिस्टेंस है ना, मल्टीपल की और फिर बोलते हैं कि उसका कोई स्वरूप नहीं है, उसके हाथ भी है, उसके पैर भी है, एक पैर उसका जन्नत में है, एक जहन्नुम में है, ठीक है? हाथ भी है, उसके पास मुर्गा भी है, अंडे भी देता है वो।
जी। जी।
सब कुछ करता है और फिर बोलते हैं उसका कोई स्वरूप नहीं है। ऐसा कैसे? इतना एक्सप्लेन नहीं करना, कोई मोमिन आएगा तब एक्सप्लेन करेंगे।
और और वो वो लड़ेंगे ही क्यों?
बिल्कुल बिल्कुल।
अगर अगर वो 2 <laughs> अगर वो 2 क्रिएटर हैं या 3 क्रिएटर हैं, तो वो आपस में क्यों लड़ेंगे? मिल-जुल के काम नहीं कर सकते क्या? ये
मिलने-जुलने वाली तो शंकर भाई इनके यहाँ पर है ही नहीं है ना, मिलने-जुलने वाली प्रवृत्ति तो है ही नहीं। स्टार्टिंग से इनका वही है।
और एक चीज एक चीज और ओचम भाई एक चीज और लड़ेंगे क्यों पहले ये बताओ ना लड़ना ही क्यों है? आपस में लड़ेंगे
वो लड़ेंगे क्यों?
वही तो जैसे उसके मन के अंदर ख्याल क्या है कि मुझे चोरी, मेरे मन में चोरी, तो ऐसे ही कपट की बातें, छल की बातें, जिनके मन के अंदर जो चलेगा वो ही आता है।
क्यों?
तो बस अ, यही बातें और हाँ।
जो अंडरवर्ल्ड का डॉन है ना अ, स्वामी जी, अगर कोई अंडरवर्ल्ड का डॉन है, वो डरेगा, वो लड़ेगा कुर्सी के लिए कि भई मैं ही डॉन हूँ, मेरी जगह इस कुर्सी पर कोई और बंदा नहीं बैठ सकता, कोई और डॉन नहीं बन सकता। वही लड़ेगा। अगर कोई क्रिएटर इस दुनिया को बनाने वाला कभी लड़ेगा ही नहीं। ये ये एक बात एक गुंडा, एक एक डॉन ही सोच सकता है।
ये
जैसे आजकल मंत्री लोग
बिल्कुल बहुत
सनातन शंकर भाई ऐसा है, आपकी बात तो बहुत अ, आला दर्जे की चलो मैं छोटी-मोटी गुस्ताखी कर देता हूँ बोलने पे।
कुर्सी के लिए लड़ाई करते हैं, तो
देखो ऐसा है अभी हाँ, नहीं, नहीं अ अ, सनातन शंकर भाई मैंने आपका देखा है, आपकी नॉलेज स्वामी जी की बहुत ज़्यादा।
नहीं, नहीं, स्वा बोलिए, बोलिए ओम भाई।
मेरी एक बात सुनो, बात ऐसी है कि अभी है ना, इनका क्या है हमारे साथ डिफरेंस कहीं निकलते हैं। स्वामी जी का तो घर वापसी का काम है, यहाँ पर घर वापसी के अलावा कोई बात नहीं करनी, ठीक है?
जी।
तो घर वापसी
बात ही नहीं करते जी।
जी, जी।
है ना, तो वो हमने घर वापसी और घर वापसी में मैंने भी कई बार बोला और शंकर भाई आपने भी आज वो बात बोल दी मेरे जो मैं बोलता हूँ हमेशा, घर वापसी का मतलब कुछ उल्टा तो है नहीं, कि भाई कि जो हमारे यहाँ पर कहावत है, सुबह का भूला शाम को घर लौट आए तो वो भूला नहीं कहलाता।
जी।
अपने घर में वापस आने को कोई बुरी चीज़ बोल सकता है?
जी।
कोई बुरी चीज़ नहीं है। लेकिन मैं थोड़ा-सा हट के बोलता हूँ, अभी एक भाई की स्ट्रीम में था एक्स मुस्लिम के, तो वहाँ पर एक मोमिन भाई बोल रहा था नहीं सॉरी क्रिश्चियन भाई, तो वो बोल रहा है कि हम तो यहीं के ही हैं, हम कन्वर्टेड हैं, हम सनातनी थे और हम कन्वर्ट हो गए।
बिल्कुल भी नहीं।
मैंने कहा भाई 22 साल की उम्र है आपकी, ठीक है? वो पंजाब का था मेरा, लेकिन मैं उससे पंजाबी में क्यों नहीं बोला क्योंकि वहाँ हिंदी उर्दू समझने वाले। मैंने कहा भाई 22 साल की उम्र है लेकिन तेरी समझ देख कितनी अच्छी है, बस यही तो डिफरेंस है। तुमने कभी नहीं बोला कि ब्रिटिशर्स ने राज किया तो तुमने कभी ये नहीं बोला कि हमने राज किया। ये लोग अपने आप को उनसे जोड़ते हैं कि हमने तुम्हारे ऊपर 800 साल राज किया। सनातन शंकर भाई इस बात पे गौर करना स्वामी जी, ये बोलते हैं हमने राज किया, तो ये क्रिश्चियन से हमको क्यों स्वामी जी के चैनल पे आके कई बार बोला, तो स्वामी जी तो सीधा <laughs> उनको वन लाइनर बोलते हैं, हमारे को कोई प्रॉब्लम नहीं है उनसे।
बिल्कुल बिल्कुल बहुत सही।
तो मैं यही बोल रहा हूँ, यार उन्होंने कभी क्लेम किया कि हमने राज किया, हमने तुम्हारे साथ ये किया, हमने वो किया? वो कन्वर्टेड अपने आप को बोल रहा है।
नहीं, वो अपनी पूरी पॉलिसी, अपनी पॉलिसी कोई लाइव वीडियो में थोड़ी हम शो कर देंगे। हमारा तो वन टारगेट और
बिल्कुल।
हुँ।
हमारा वन गोल करने का अभी हमारा मिशन है घर वापसी, और वो सिर्फ अभी मुस्लिम बच्चियों का, ये तो बहुत सारे ब- लड़के आने लग गए, इसलिए उनका ऑनलाइन, इनको भी हम आश्रमों में नहीं आने देते। कितने ही हमारे खास हो जाए हम उनको आश्रम में अंदर नहीं लेते, उनका वहीं बाहर के बाहर हम घर वापसी कराते हैं। तो क्योंकि हमें पता है कि अ, स्वामी श्रद्धानंद जी के साथ क्या हुआ था, उनको आश्रम में अंदर लिया और बाद में उसने फायरिंग किया, तो वो सब हम ध्यान में रखते हैं। ओम भाई आपका बहुत आभार। और एक पूजा जी, जी जय हिंदू राष्ट्र, आपका भी बहुत बहुत आभार जी, आप बहुत खुश रहिए
जय हिंदू राष्ट्र स्वामी चलूँ फिर मैं, स्वामी जी? ठीक है, जय हिंद, वंदे मातरम।
जय हिंदू राष्ट्र भाई।
जी, जय हिंद वंदे मातरम जी। जी ओम भाई का भी बहुत आभारी हूँ।
जय हिंद।
हमारे साथ अ, सनातन शंकर जी हैं। तो सनातन शंकर जी, बात यही है कि घर वापसी मुस्लिम बच्चियां इसलिए करना चाहती हैं क्योंकि अ, उनके जीवन दर्द में बीत रहा है, उनका पल पल उनको जीना दूभर हो गया। अब्बू भाईजान सब गंदे गंदे काम उनके साथ। अभी तो एक माँ ने, म- मतलब एक अम्मी थी, उसने संकल्प लिया कि जब वो बड़ी होगी, उसके बच्चे बड़े हो जाएंगे, तो वो बच्चों के साथ फिर बच्चों को उसने संस्कार बचपन से ऐसे डाले। यहाँ पर देखो हमारी एपोस्टेट दन, अ, दनीन जी है, वो भी लिख रही हैं कि हाँ ये सही बात है, और उन्होंने अंग्रेजी शब्द का इस्तेमाल किया।
जी।
वो कह रही है कि इसको अ, बहुत यही सटीक बात है। तो मुस्लिम बच्चे बहुत परेशान है, बहुत ज्यादा पड़ा ब- पीड़ित है, तड़प रही हैं। यहाँ पर देखिए <coughs> राधे सोलंकी जी भी लिख रहे हैं, और उन उनके इसी दर्द को देखते हुए हमने घर वापसी का अभियान ओपनली शुरू किया, और बहुत बड़ी संख्या में आज सोचिए 36 लोगों ने आज घर वापसी एक ही परिवार के। और अ, हमारे साथ अ, जी हमारे साथ ये एक बहुत बड़े आतंकी मिजाज व्यक्ति हैं, ओबेदुर अ, रहमान खान
जी, जी, स्वामी जी मैं उम, हाँ जी।
आतंक आतंकी विचार जो है ना बाबे जी आपका है, मेरा नहीं है।
जी। जी
आपके विचार ऐसे हैं।
मैं मुस्लिम बच्चियों की इज्जत बता रहा, मैं मुस्लिम बच्चियों की इज्जत बचा रहा, और मैं मेरे मैं मेरे मेरे विचार आतंकी, वाह क्या बात कर।
मुस्लिम बच्चियों की बहुत इज्जत है। मुस्लिम बच्चियां नंगी होके नहीं घूम रही हैं। इनकी उनकी इज्जत है, उनकी इज्जत उनकी इज्जत अ, छोड़ो, अपनी इज्जत देखिए जो नंगी घूम रही हैं, अपनी शर्मगाहें दिखा दिखा के घूम रही हैं, उनकी इज्जत की फिक्र करिए।
नहीं, नंगी से क्या मतलब, नंगी से क्या, आ, नंगी से क्या कहना, आपको उससे क्या प्रॉब्लम, आपको बच्चियों के स्वतंत्र रहने से क्या प्रॉब्लम?
प्रॉब्लम क्यों नहीं है? शैतान बन के घूम रही है, गुमराह कर रही है, यहाँ पे यहाँ पे गुमराह कर रही हैं, नंगी बन के घूम रही है, कितने बड़ी पाप कर रही हैं।
आप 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 संविधान की धाराओं का उल्लंघन कर रहे हैं।
आपके लिए वो पुण्य है, आपको आपको आनंद मिलता है वो देख देख के।
आप यहाँ पर दूसरों के दूसरों के संविधान का,
और जो जो अपने जो जो अपने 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 शर से बचा रही हैं, उन उनको उनको कह रहे हैं कि वो फलाना फलाना है।
अ, देखो अ, भाई ऐसा है, आप जो सामने आपके दिमाग में होता
मैं मैं
हाँ।
है ना, वहाँ से गंदगी शुरू होती है, गंदगी सामने नहीं है।
हाँ। गंदगी गंदगी गंदगी
गंदगी आपके दिमाग में है। कोई कैसे भी
ये बात
दिमाग से नहीं होती है।
हाँ जी।
आप आप लोग तो फिर ट्राइबल एरिया में जाओ,
शैतान जब शैतान जब नंगी
शैतान नहीं है।
ट्राइबल, आप ट्राइबल एरिया में जाओगे तो आप तो फिर रह ही नहीं पाओगे।
जब नंगी सामने घूमेंगी जब नंगी सामने घूमेंगी वहाँ से गंदगी शुरू होती है।
गंदगी
अ, वहाँ
वो उर्फी जावेद,
सोच से शुरू होती है।
से गंदगी शुरू होती है जो शर्मगाहें दिखा-दिखा के
आप आप उर्फी जावेद के
गंदगी दिमाग से
घूम
लिए क्या कहेंगे?
शुरू होती है।
रही हैं
भाई
आप उर्फी
आधे कपड़े पहन-पहन के
गंदगी आपके माइंड में है।
जावेद के लिए क्या कहेंगे?
घूम रही हैं, वहाँ से गंदगी शुरू होती है। ये जो है ये तो इज़्ज़तदार हैं, जो अपने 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 आप को अपने अपने माँ-बाप की इज़्ज़त बचा रही हैं, अपने भाइयों की इज़्ज़त बचा रही हैं,
नहीं, आपके दिमाग में गंदगी है। अगर आपका मन साफ़
इज्जत क्या, इज्जत क्या,
ये इज़्ज़तदार हैं।
है
इज्जत, इज्जत क्या कपड़े में इज्जत रखी है? क्या बातें करते तुम, कपड़े में इज्जत है?
हाँ, वही तो इज़्ज़त है, नहीं तो फिर नंगा घूमो, जैसे तुम लोग अ, घूमते अभी तो आज तो आप कपड़ा पहने हो, नहीं तो आप तो लंगोट पहन के घूमते हो।
अरे नंगा
ये तो आप अपनी इज़्ज़त अपनी इज़्ज़त के लिए तो आपने पहने हो ना, नहीं तो असल में तो आपको तो कपड़ा ही नहीं पहनता, लंगोट पहन के घूमना चाहिए था।
तो उससे आप, ये तो आप आज क्यों घूमना चाहिए? मेरी इच्छा, मैं जो कपड़े पहनूं। अभी अभी
नहीं तो आप
देखो
मैं वही कह रहा हूं कि देखो उर्फी, देखो उर्फी जावेद क्या कह रहे, सुनो पहले उर्फी की
क्यों पहनो, नहीं पहनो ना।
And we are going to state
बात सुनो पहले, फिर बात
सुनो, सुनो।
some
हाँ।
करना जल्दी।
facts यहाँ पे, specially to all the Muslim extremist out there. Oh, oh, मैंने मुस्लिम एक्सट्रीमिस्ट का नाम लिया और ये देखो, ये भी ऐसे बेचारे खौफ में आ गए।
बर्फी जले। अभी तुम बताओ लड्डू, पेड़ा, बर्फी सब सामने रहेगा तो
Yeah, so all the Muslim extremists who keep on commenting on my picture कि मैं तो इस्लाम के नाम पे धब्बा हूँ, मैं तो मुसलमान के नाम पे ये हूँ वो हूँ, मेरे खिलाफ फतवा जारी कर देना चाहिए, मेरे कपड़े ये नहीं, मेरे कपड़े वो नहीं, ब्ला ब्ला ब्ला।
बर्फी।
हम्म, एक आदमी एक औरतों को शादी से पहले उस नज़रिए से देख ही नहीं सकता है। I am so sorry. तो जो लोग इंस्टाग्राम पे आके लड़कियों को देखते हैं और देखते भी हैं, फिर उनकी पिक्चर्स पे फालतू कमेंट्स भी करते हैं, वो हराम है। आप नहीं कर सकते हो ये सब। आप ऐसे औरतों की पिक्चर्स नहीं देख सकते हो यार, स्पेशली जब उन्होंने कपड़े नहीं पहने। बहुत गलत कर रहे हो आप। और जो इस्लाम के रूल्स बने थे ना, वो डेढ़ हज़ार साल पहले बने थे। Look at me. Do I look like some oppressed Muslim woman? No, I'm not. I'm not an oppressed Muslim woman. I'm not asking for your help. And so, also, I'm not asking for your advices. Stop advising me what to do with my body, how to dress myself, and blah, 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 blah. And एक और चीज़, मतलब उससे बेटर है कि आप जाके किसी इंसान की हेल्प कर दो, किसी गरीब की हेल्प करो, किसी मजलूम आदमी की हेल्प करो।
तो इतनी बड़ी समाज सेविका हमारी, इतनी बड़ी महिला नेता हमारी उर्फी जावेद जी क्या कह रहे हैं? उबैदुर खान साहब, आपने रहमान साहब आपने सुना, उर्फी लीजेंड, लीजेंड वर्क कर रही वो।
सुनो। वो जो कह रही है म- मेरी बात सुनो।
<coughs>
एक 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 सड़ेली मच्छी पूरे पानी में सभी मच्छियों को सड़ा देती है।
छी छी छी, ये ऐसे आप ऐसे नहीं बोल सकते, आप ऐसे
आप
मैं क्यों
नहीं बोल
आपको किसने हक
नहीं बोल सकता हूँ?
सकते।
दिया?
यही तो वायरस है, गंदगी सबसे बड़ी गंदगी तो यही तो वायरस है जो अंध ये जो गंदगी फैला रही है, लानत लानत।
आपका कैमरा ऑन करो, आपका कैमरा ऑन करो ताकि पूरी दुनिया आपको देख सके।
मेरा कैमरा मत मेरा
नहीं नहीं, पूरी के पूरी दुनिया आपका चेहरा देखे।
मेरी मेरे कैमरे, मैं कैमरे पे बोलता हूँ, मेरा फोटो अवेलेबल है, कोई परेशानी नहीं है, मैं बिल्कुल सामने बोलता हूँ।
नहीं नहीं, हाँ बोलो, वही कह रहा हूँ। नहीं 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 नहीं, आप आपका कैमरा दिखाओ।
सुनो, एक गंदी मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है, मालूम है कि नहीं?
वो आपके लिए सटीक बैठता है। आप लोग वाकई में वही मछली हो गंदी वाली।
हाँ, तो यही बता रहा हूँ,
कहीं वो गंदी मछली आप तो नहीं हैं? कहीं वो गंदी
आप वही मछली हो गंदी
तुम लोग शर्मगाह
मछली आप तो नहीं हैं?
वाली जिस जिसकी वजह से पूरी दुनिया सड़ान मार रही है।
दिखा-दिखा कर घूमो और हम जो है इज़्ज़त को बचाएँ इज़्ज़त को बचाएँ, इज़्ज़त इज़्ज़त से बड़ी दौलत और कोई चीज़ नहीं होती है, बात होती है।
इज्जत क्या क्या इज्जत क्या कौन सी इज्जत कौन सी इज्जत
ये नहीं है, इज़्ज़त इज़्ज़त बेचकर दौलत कमाओ तुम, इज़्ज़त बेचकर दौलत कमाओ और इज़्ज़तदारों के ऊपर तोहमत लगाओ कि वो बे अ, तोहमत लगाओ कि वो जो है Ghar wapasi करेगी।
कौन सी इज्जत? अरे तुमने वो इज्जत इज्जतदारों का देश, तुमने तुम्हारे जैसे ईमान वालों का देश भीख मांग रहा हो पाकिस्तान।
हाँ। हाँ।
देखी रो रही औरतें, ये देख सुनो,
मेरा नाम राबिया है, मैं कराची से हूँ, मैं हाउस वाइफ हूँ और मेरे दो बच्चे हैं।
अरे! ये देख लो, वो देख लो।
मेरे बच्चे को एपिलेप्सी का इशू है।
ये देखो रो रही, रो रही है वहां, रो रही है, भीख मांग रही।
ये अब खाली ये वो दिखा रहे हो, मैं तुम्हारा दिखाऊँ? अरे! मैं मैं आपका बताऊँ आपके आपके में आप लोगों के अंदर बाबा जी, आप लोगों के अंदर आप देख लो, सुनो हाँ, जब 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 वो नंगपन कर रही हैं, जिसकी वजह से जिसकी वजह से कितना फ़ितना फ़साद हो रहा है आपको पता है?
हाँ बताओ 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 ना तो। नहीं आप नंगपना कैसे कह सकते हो? अरे मैं कह रहा हूँ तालिबानियों, कट्टरपंथियों, आतंकियों, आतंकवादियों, कठमुल्लाओं, आप कैसे कह सकते हो नंगपना उसको?
कितना लानत हो रहा है, कितना कत्ल हो रहा है, भाई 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 भ ब भाई भाई को कत्ल कर रहा है, भाई बहन को कत्ल कर रहा है, भाई अ, भाई उसके आशिक को कत्ल कर रहा है, क्या-क्या नहीं हो रहा है?
फ्रीडम है वो, संविधान नहीं समझ में आता, अभी डेमोक्रेसी समझ में नहीं आ रही, बायोक्रेसी क्या समझोगे आप लोग?
अरे!
अरे
कितनी सारी
आपके
1400 साल।
वीडियो चाहिए आपको?
अकॉर्डिंग तो अगर कोई अपनी आँख भी दिखा देती है, थोड़ा बाल भी बाहर निकल जाते हैं, वो भी नंगपन लगता है आप लोगों को तो,
रोज़ के रोज़ हो रहे हैं नए-नए नए-नए कारनामे कांड।
अरे आवाज भी, यही
कहीं आपके दिमाग में हाँ जी।
हाँ।
उबेदुर ने कहा कि आवाज भी नंगी है उसकी, औरत जो बोलती है ना वो भी नंगी
हाँ, बोलती
आवाज़ भी
है,
हुई भी सुन गई वो भी आपको नंगी लगती है क्योंकि
नंगी है।
ये उबेदुर ने ही
हाँ, तो जब
आपके दिमाग में प्रॉब्लम
बताया।
जब रिझाओगे तो नंगी ही हो जाओगे ना, शैतान बनकर
है।
छी,
आओगे, शि- रिझाओगे तो नंगी नहीं होगी आवाज़। अगर अगर तो उस आवाज़ में रिझा रिझाना होगा तो वो नंगी नहीं होगी।
तो रिझ क्यों रहे हो?
आवाज़ में थोड़ी आवाज़ में थोड़ी आवाज़ में थोड़ी इस तरह से हो जिस तरह से इज़्ज़तदारों की आवाज़ होती है, ना कि ऐसी हो कि बहलावे वाली आवाज़ हो,
नहीं, नहीं, सुनो मेरी बात, अगर आपके अगर आपके सुनो मेरी बात, अरे भाई इसको इसको थोड़ा म्यूट कर दो।
ये देखो ये हमारी अपोस्ट, अरे इसको ये सही में पूरे स्टीम का वो बिगाड़ देता है,
बहलाने वाली आवाज़ हो।
हाँ।
आ, सम्मानजनक नहीं करते। यहाँ देखो हमारे एपोस्टेट दनीन जी है, वो लिख रही अजू बेवकूफ है, नंगा घूम रही है तो मत देख।
चुप नहीं रहेगा, बोलता रहेगा, सुनेगा नहीं।
बात यहाँ इतनी है कि नंगा नहीं कहना है एपोस्टेट दनीन जी, वो सोचे, ये, ये कल्चर है मेरे हमारे आ, मुंबई में आप आइए, आप साउथ मुंबई घूमिए, आपको समझ में आएगा कितना हमारा आ, आज आ, आगे बढ़ रहा है हम लोग।
मत देख। बिल्कुल सही है। हुँ।
कपड़ों की सोच इनकी अभी तक ये कपड़े में ही अटके पड़े हैं, और इसीलिए देश की आधी आबादी को इन्होंने बहुत गंदी, दुनिया की आधी आबादी को इन्होंने आ, एक आ, तरीके से बहुत टॉर्चर करा है और आगे भी टॉर्चर करेंगे। तो जी बस यही कहना है कि वो-
जी। जी, मैं भी यही यही बोल रहा था कि अ, जो ये कह रहे हैं ना अ अ, सामने वाले को एक्चुअली गंदी मछली ये खुद हैं। इनके दिमाग में जो गंदगी है
अरे गंदी मछली गंदी मछली तुम्हारे अंदर भरी हुई है सुनो, ये जो नंगपन कर रहे हो ना दुनिया की लानत पड़ रही है तुम्हारे ऊपर।
अगर हम देखो, अगर अगर सुनो तुम्हारी अगर वाक़ई में सोच सही है ना और तुम अपने मन में बड़ी अच्छी-अच्छी चीज़ें सोचते हो तो तुम्हें वो चीज़ गलत दिखेगी ही नहीं सामने वाले में।
अरे अल्लाह की लानत पड़ रही है, इज़्ज़तदारों की लानत पड़ रही है, जो शरीफों की लानत पड़ रही है, जिनके अंदर अपने माँ, बहन, बेटी के लिए एहसास है उनकी लानत पड़ रही है, सबकी लानत पड़ रही है, अपनी शर्मगाहें दिखा-दिखा के घूम
अरे वो उर्फी की इच्छा है, लानत क्या, लानत क्या,
वो उसकी अपनी इच्छा है, वो
रही है। पेट फोड़ो
इसमें ला,
जैसे रहे।
70 से 70
लानत कहाँ से आ गई?
तुम होते कौन हो उसको बताने वाले?
70 से जा-जा के नाते बना रही है, रिश्ते बना रही है।
ओबेदुर आज 36 लोगों ने घर वापसी किया, एक ही परिवार के, एक ही परिवार के 36 लोगों ने घर वापसी किया, एक ही परिवार के 36 लोगों ने घर वापसी किया, एक परिवार के 36 लोगों ने घर वापसी किया।
हाँ, काम काम कर रही है कि काम बजा रही है समझ में नहीं आ रहा, पैसे के लिए अपनी इज़्ज़तें बेच रही है, ये सब क्या है? सब क्या है ये? अरे
और अ, बचाओ।
अरे वो सब वो सब हिंदू ही रहती हैं, वो सब हिंदू ही रहती है, वो कोई मुसलमान नहीं रहती हैं। उनका ईमान का कोई वो नहीं है और कितनी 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 ऐसी है जि, जिनको बताऊँ कि जो मुसलमान हो रही हैं, अपनी इज़्ज़त अपनी इज़्ज़त जब देख रही है उनके ऊपर जब देख रही है कि दुनिया का लानत और फितना और फसाद जब पैदा होता है तो वो भाग कर मुसलमान होती है।
लो बता, क्या पागल है। फितना
हमारे मुसलमान धर्म के अंदर आती हैं ताकि उनका इज़्ज़त सलामत रहे, ताकि उनका सरबुलंदी
फितना फसाद
बहुत बड़ी गंदी सोच भाई तुमने अपनी यहाँ पर
हो, समझे?
बहुत ऐसे भरे पड़े हैं, ऐसे
एक्सपोज़ कर दी है।
अरे
मौलाना भरे पड़े हैं
ये ये भरे पड़े हैं।
अरे गांड ऊपर करके बात करने वाले से मैं नहीं बात करता, उससे अच्छा नहीं लगता।
स्वामी जी अ, जय हिंद, वंदे मातरम वंस अगेन।
जी।
ओबैद भाई 1 मिनट, मैं स्वामी जी से बात कर रहा हूँ कुछ।
वो टांग टांग उठा के हाथ उठाता है, ऊपर से पट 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 बोलता है।
ओबैद भाई, आप तो अच्छा बोलते हो।
फटफटी चलाते हुए, मैं नहीं बात करता उससे।
तीन मोरी दे बिच
ये सुनेगा नहीं किसी की भी।
हाँ, स्वामी जी अ, आप ओबैद भाई ओबैद ओबैद भाई ओबैद भाई।
अरे मैं यही बोलता हूँ, मैं बोलता हूँ मुसलमानों के पीछे मत पड़ो, मुसलमान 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 फितरत पे चल रहे हैं, मुसलमानों के खिलाफ मत पड़ो। पहले ये देखो जो तुम्हारे अंदर जो गंदगियाँ फैल रही हैं, जो फितना और फसाद फैल रहा है उसको धो, समझे?
ओबैद भाई।
फितना।
ये जो गंदगियाँ फैल रही है ना बाप की इज़्ज़त, ना बाप की इज़्ज़त, ना भाई की इज़्ज़त, ना बहन की इज़्ज़त, किसी की इज़्ज़त नहीं।
ओबैद भाई, मैं स्वामी जी से बात कर रहा हूँ, फितना बताता हूँ ओबैद भाई स्वामी जी से यार जय हिंद, वंदे मातरम आप तो बोलते नहीं हो, मेरे को तो बोलने दो।
ये नंगापन में कैसे आमने।
चलो इनको क्विट करना पड़ेगा जी।
हाँ, ये पीछे रखो स्वामी जी ये सुनेगा 1 मिनट सुनो।
जी जी।
मैं चले गया था अच्छा खासा इजाज़त लेके स्वामी जी से, इसकी बात सुन के आया, भाई लोग भी कमेंट सेक्शन में बोल रहे हैं जॉइन करो। मैं इसको मैं कुछ बोलने गलत नहीं आया ओबैद, सुन मेरी बात, एक मेरी बात सुन।
हुँ।
तू बहुत बड़ी-बड़ी बातें कर रहा है ना, तेरे को कितनी बार बोला, तू क्या अ, औरतों के हकूक की बात बोलता ओबैद, तू तो मेरे सामने मान चुका है डिफरेंट एक्स मुस्लिम के चैनल में और स्वामी जी के चैनल में कि औरत की आवाज़ भी औरानियत औरानियत है, वो भी अवरा है, न्यूडिटी है, शर्मगाह है। तू मत बोल। इस बात का जवाब दे पहले तू।
हाँ स्वामी जी पूछिए आप इनसे।
गया वो नहीं, वो चला गया, जाने दो। और अब अ, हमारा तो काम घर वापसी का है, इससे लोगों को बहुत मिर्ची लग रही है। जब ग- एक ही परिवार के सोचो छत्तीस लोग घर वापसी कर रहे हैं, ऐसे एक लाख परिवार हम साल भर में तैयार करने वाले हैं जो घर वापसी करे। तो आप सोचिए कि वो ए- जी।
इनकी यही सोच हाँ जी, जी स्वामी जी। इनकी यही सोच स्वामी जी घर वापसी के जो मिशन को कंप्लीट करेगी क्योंकि अभी इसने अपनी पूरी सोच सब और जो भी मुस्लिम बहनें सुन रही हैं, वो जान लें कि देखो ये आपको बोलने भी नहीं देंगे। अगर आप अ, जैसे ओम भाई ने कहा कि अगर आवाज़ भी निकलेगी मुँह से वो भी न्यूडिटी में जी, जी, वो भी न्यूडिटी में शामिल हो जाएगी तो बाल नहीं दिखने चाहिए, आँख नहीं दिखनी चाहिए।
बोलने बोलना तो बहुत दूर की बात है, वो तो फिर बात ही अलग है, आवाज। जी।
जी, तो
स्वामी जी
हमारे साथ
ये इन्होंने
नमस्ते।
एक और एक और एक और अ, मोमिन है हमारे साथ, अब्दुल्ला ब्रो।
हाँ जी, हाँ जी।
जी जी अब्दुल्ला ब्रो जी, आप काफी टाइम से ज्वाइन करने का कर रहे थे।
जी स्वामी जी नमस नमस्ते स्वामी जी नमस्ते।
जी नमस्ते। जी नमस्ते, आप बहुत टाइम से जुड़ने की बात कर रहे थे।
जी स्वामी जी जी आप मेरे नाम से और मेरी ज़बान से आप मेरे जो है रिलीजियस का आप जस्टिफाई ना करें स्वामी जी, ठीक है ना? आप मेरे मेरी बात समझ में आई?
नहीं, मैंने कहा मैंने कहा जस्टिफाई की।
नहीं नहीं मैं आपको बोल रहा हूँ, मैं आपको बोल रहा हूँ, ऐसे ही पहले बोल रहा हूँ।
नहीं, आप अपने विचार रखिए, आपके विचारों से पता चल जाएगा, कोई दिक्कत
मैं आपको
आप आप यहाँ पर
नहीं है।
स्वामी जी मैं आपको जी जी मैं आपको बोल रहा हूँ स्वामी जी, मैं भी चाहता हूँ यही मतलब Ghar Wapasi चाहता हूँ, लेकिन मेरे को चार पांच सवाल पूछने हैं स्वामी जी, पूछ सकता हूँ मैं?
कोई प्रॉब्लम नहीं, आप बोलिए। नहीं, मैं मैं वही कह रहा कि हम आप सवाल बिल्कुल मुझसे पूछ लीजिए और मैं बिल्कुल आपके सवालों के हम ज- जवाब भी देंगे। मेरा बात बस इतना सा है कि आप जब पूरे प्रिपेयर हो जाए तब घर वापसी कीजिए। या डाउट क्लियर की दुकान नहीं खोल के बैठे हम, बिल्कुल नहीं खोल के बैठे हम, तो तड़पती हुई मुस्लिम बच्चों का घर वापसी कराते। मैं बिल्कुल इसलिए यहाँ पर नहीं बैठा कि मैं लोगों को शास्त्रार्थ करके डिबेट करके हराऊं और फिर वो आ जाए। नहीं, हम हलाला से पीड़ित, हम ट्रिपल तलाक से पीड़ित, मुता मिस्यार एसिड अटैक से पीड़ित बच्चियों का घर वापसी कराते हैं। तो बिल्कुल अब्दुल्ला जी आप ये ना सोचें, ये बिल्कुल मन के अंदर आप मना लेकर के आए कि मैं यहाँ शास्त्रार्थ कर रहा हूँ, मैं डिबेट कर रहा हूँ, मैं कुरान हदीसों पर उंगलियां उठा रहा हूँ या मैं मोमिनों के को बदनाम कर रहा हूँ।
जी, जी।
मैं बिल्कुल I love मुस्लिम, मैं बहुत प्यार करता मुसलमानों को और हृदय से प्यार करता है, ऐसा भी नहीं। आज छत्तीस लोगों ने घर वापसी किया। बिल्कुल आपका प्रश्न पूछिए।
तो स्वामी जी फिर तो आपके हिसाब से सिर्फ जो मुस्लिम औरतें हैं स्वामी जी वही सिर्फ वापस जा सकती है, मुसलमान मतलब जो मैन।
नहीं, तड़प रही है जो, देखिए जिनको बहुत प्रॉब्लम है, बहुत दिक्कत में है, उनकी मैं पहले मदद करूंगा ना।
पहले हम किसका ध्यान दें बताइए?
तो स्वामी जी हम लोग का स्वामी जी हम लोग का क्या होगा फिर? हम लोग हम लोग कोई मिठाई खाते खाते
अरे आप लोग तो सक्षम है, आप तो कहीं भी मु- मुस्लिम युवक तो कहीं भी अपने आप को ढाल सकता है, लेकिन उन बच्चियों का सोचिए।
ठीक है स्वामी जी।
जी आपका प्रश्न पूछिए पहले, फिर मैं बताता। जी।
हाँ तो तो स्वामी जी मैं यही बोलना चाहता हूँ ना कि हम लोग कोई मिठाई खाते का तो तो आए नहीं पर वापसी के लिए हम लोग भी मतलब कोई मुसीबत में होंगे तो ही आए होंगे ना, ठीक है ना।
जी।
स्वामी जी मे, जी मे, मेरा ये सवाल है कि लोग असल में मैं मेरी उर्दू भी अच्छी है और मैंने स्वामी जी इस्लाम को पढ़ा हूँ मैंने, ठीक है ना। मेरा सवाल है स्वामी जी कि जो मनुस्मृति है, मनुस मनीष मनुस्मृति, क्या इसको आप लोग मानते हैं आप इसको?
जी। देखो मैं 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 वही कह रहा हूँ कि यहाँ किसी भी शास्त्र की किताब पर बात नहीं होती। मैं जिस किताब को मानता हूँ और जिस किताब का प्रचार करता हूँ वो ये रही, दिख गई आपको?
जी।
बस अब इस पर आप मुझसे चर्चा करना चाहते हैं, इस पे कोई डाउट है तो आप मुझसे बिल्कुल बात कर सकते हैं। मैं परम पूज्य बाबा अंबेडकर साहब जो हमारे देवता हैं उनकी किताब को लेकर के और अ, मानव अधिकार हमको क्या क्या देता है, हमारा संविधान क्या क्या अधिकार देता है, इस पर ही मैं काम करता हूँ और यही हमारा मिशन Ghar Wapasi है कि हम संविधान को उतार ले अपने जीवन।
जी स्वामी जी।
बिल्कुल, तो आप यहाँ शास्त्रों की मैंने कहीं भी बात नहीं करी, मैंने कभी किसी शास्त्र का जिक्र नहीं किया।
जी जी।
जी।
मान लीजिए स्वामी जी कि अगर मैं मतलब हिंदू में बन गया, ठीक है ना, फिर मुझसे अगर नहीं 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 नहीं, ये आपने ऐसा बोला नहीं है, मैंने ऐसा सोचा हूँ कि मतलब मैं हिंदू बन गया, ठीक है ना।
मैं कहाँ कह रहा कि आप बनिए। हर मुसलमान सोचता है कि मैं हिंदू बन जाऊं, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है ये।
नहीं नहीं ठीक ठीक है, लेकिन अगर आइंदा कल मेरे से अगर कोई पूछे कि भाई आपने क्या देख के हिंदू बने, आपकी मनुस्मृति के अंदर तो ये लिखा हुआ है, फिर मैं उसको क्या जवाब दूं, इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ।
मैं कह रहा हूं कि आप संविधान को देख करके घ- घर वापसी कीजिए ना। मैं आपको संविधान दिखा रहा तो आप बोलिए कि मैं संविधान देख के बना हूं, मैं तो भारतीय बना हूं, मैं तो भारत का नागरिक बना हूं, ये बोलिए।
और
आप क्यों ठप्पा लगाना चाहते हैं अपने माथे पे?
तो स्वामी नहीं नहीं सर, स्वामी जी आपकी बात ठीक है, लेकिन अगर मैं हिंदू बन गया तो सामने वाला मेरे को पूछेगा ही ना।
मेरी बात ही ठीक है, मेरी बात ही- पूछेगा तो साफ बोलो ना कि मैं भारत के संविधान को मानता, मैं एक संवैधानिक व्यक्ति हूँ, भारत के संविधान को मानने वाला संविधान प्रेमी हूँ, सब बोलिए आप उनको।
हाँ तो इसका स्वामी जी इसका फिर ये मतलब हुआ कि फिर मतलब मैं उसको ये बोल दूं कि भाई I don't believe in Vedas and in Manusmriti, ऐसा बोल दूं।
मैं ये कह रहा हूं कि इससे आपके बिलीव का क्या लेना देना। आप आज मुझे बताइए कि आपको गाड़ी चलाना है, आज आपको गाड़ी चलाना है तो आपको क्या लेना है मुझे बताओ, बोलिए।
स्वामी जी
बताओ ना, एक लाइसेंस लेना पड़ेगा ना।
गाड़ी लेनी गाड़ी उसके साथ। हाँ लाइसेंस।
मेरी बात, लाइसेंस लेना पड़ेगा, लाइसेंस के लिए गाड़ी चलाना पड़ेगा। तो आप जिस विचारधारा में जाना चाहेंगे उसका अध्ययन कीजिए, उसको समझिए, आपको अच्छा लगे एक्सेप्ट करो, नहीं अच्छा लगता क्विट करो।
जी।
बात इतना सा है कि पहले पढ़ना पड़ेगा, अच्छी मंशा से पढ़ना पड़ेगा। मदरसों के अंदर आपको पता है वेद पढ़ाया जाता है, लेकिन करप्टेड मदरसों के अंदर करप्टेड किताबें पढ़ाई जा रही हैं, करप्टेड ऐसे ऐसी चीजें पढ़ाई जा रही हैं जिसको लेकर के समाज में वैमनस्य पैदा किया जाए। तो बहुत साल पहले एक इंडिया टीवी पे शायद कार्यक्रम चल रहा था कि मौलाना पढ़ते हैं हिंदू धार्मिक किताबें, तो तब भी मैंने मैंने चैनल के कई अधिकारी साथियों को कहा था कि ये इसलिए पढ़ रहे हैं ताकि खामियाँ निकालें और अपने नाम के आगे चतुर्वेदी त्रिवेदी लगा के घूम रहे हैं वो लोग। मौलाना आपने भी देखा होगा, मौलाना एक चतुर्वेदी लगाता है, एक त्रिवेदी लगाता है, एक शास्त्री लगाता है और फिर वो हिंदू धर्म का अपमान करते हैं। तो मेरा अब्दुल्ला जी बात इतना ही कहना है कि घर वापसी करने के लिए आपको मानव बनना पड़ेगा सबसे पहले, और बिल्कुल आप पे कोई प्रेशर नहीं है। हिंदू धर्म में इतने ग्रंथ हैं, इतने ग्रंथ हैं, इतने ग्रंथ हैं कि आप एक ग्रंथ के आधार पर आ, कह ही नहीं पाएँगे।
लेकिन स्वामी जी
आप आ, आ, मैं कहूँ क्या, एक एक शब्द में सृष्टि बसी है, एक एक शब्द पे किताबें लिखी हमारे यहाँ, एक एक शब्द पे।
स्वामी जी एक साफ बात है।
पूछिए क्या आपके कोई साथी कह रहे हैं? मेरा ये कहना है, हमारे यहाँ एक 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 हमारे यहाँ पर सुक्ति है और एक हम हमारे यहाँ पर यह फिलोसॉफी भी, तेन त्यक्तेन भुंजिता, भोग करो त्याग के साथ, भोग करो त्याग के साथ। अब बताओ आप, इसका मतलब आप समझ रहे हैं? इसका मतलब आप ये समझिए कि मान लीजिए कि कोई बहुत कामुक व्यक्ति है, तो वो उतना ना डूब जाए उसमें कि उसकी मौत हो जाए। पश्चिम आज उसी कगार पे चला गया है। अच्छी लाइफ पश्चिम का ही बात नहीं करूँ तो पूरी दुनिया आज इसी जगह पर पहुँच गई है। लोग फास्ट लिविंग सिस्टम में आत्महत्या कर रहे हैं, सुसाइड कर रहे हैं। तो मैं फिर लेक्चर की दिशा में चला जाऊँगा, आप आपकी बात पे आ जाता हूँ। तो आप भारत का संविधान को पढ़िए और पहले मानव बनिए, पहले भारत के नागरिक बनिए, फिर हम बाद में आपकी जो विचारधारा होगी उसका आपको अध्ययन करवाएँगे।
स्वामी जी आप
तो आप पहले मंशा बना लीजिए।
स्वामी जी आपकी बात ठीक है।
जी, मेरी ही बात ठीक है।
स्वामी जी आपकी बात ठीक है, मेरे साथ चार लोग और भी। हाँ वही वही आपकी ही बात ठीक है, आप ठीक हो, आपकी किरण ठीक है स्वामी जी, इसका मुझे कोई ऑब्जेक्ट नहीं है।
जी जी, दूसरा प्रश्न आपका पूछ लीजिए।
मेरे साथ चार और भी है स्वामी जी, Ghar वापसी के लिए चार और भी है।
मैं कह रहा आपके साथ चार करोड़ रहने दो, आपके साथ 400 करोड़ रहने दो, मैं बात वही कहूँगा फिर भी।
तो स्वामी जी मेरा क्वेश्चन यही है ना Swami ji, if I am Muslim I will have to believe in Quran, तो if I am Hindu then I will believe in Vedas and etcetera.
किसी किताब, किसी किताब के आधार पर, किसी एक किताब के आधार पर, एक किताब के आधार पर अगर आपको जीवन जीना है भारत के अंदर, सबसे बेहतरीन किताब है भारत का संविधान, और इसको फॉलो करो।
तो फिर इसका
बात जी
तो तो स्वामी जी मैं इसमें जो है ना, इसमें मैं मैं अगर बिलीव रखूँ तो फिर मैं वेदास वगैरह को छोड़ दूँ हिंदू बनने के बाद?
मैंने कहा क्या, इस किताब ने कहा क्या ऐसा, संविधान ने कहा क्या ऐसा कि छोड़ दीजिए संविधान को मानते हैं तो आप?
स्वामी जी
बिल्कुल नहीं कहा,
मैं मैं अगर हिंदू हूँ तो फिर मेरे को वेदास को मानना पड़ेगा।
बिल्कुल नहीं कहा। यही कह, यही कहना चाहता हूँ और यही मैं बताना चाहता हूँ दुनिया को कि जब आप संविधान को फॉलो करेंगे आप एक बहुत अच्छे इंसान बन जाएँगे, आप बहुत सुलझे हुए इंसान बन जाएँगे, और फिर आपका जीवन देखिए, आप हकूक देना चाहेंगे फिर स्त्रियों को, महिलाओं को अधिकार देना चाहेंगे आप, आप अपने आप अ, अ, उस जीवन को फिर आपको कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अपने आप आत्मसात कर प्रकृति से आपको ज्ञान मिलेगा।
स्वामी स्वा- स्वामी
फिर आप देखेंगे कि एक चींटी अपने लाइफ सिस्टम में किसी अन्य जीव के लाइफ सिस्टम को डिस्टर्ब नहीं करती जब तक कि वो उस पर छेड़ नहीं करता।
स्वामी जी
एक चींटी, चींटी से छोटे जीव भी है जो कि पूरी बा- आपको बायोक्रेसी तक ले जाएगा हमारा संविधान। आप पहले, आप पहले आत्मसात तो कीजिए।
स्वामी जी वो लोग
जी
वो लिबरल लोग होते हैं ना स्वामी जी, वो एथियस्ट लोग होते हैं जो कुछ नहीं मानते सर जी।
मैं कह रहा हूं आप किसी से क्या, आपको अगर घर वापसी करनी है तो मानवता में कीजिए।
हम तो मतलब मजहब के।
मुझे लिबरल का मतलब नहीं, मुझे सेकुलर का मतलब नहीं, मुझे कोई एथिस्ट, कट्टरपंथी, रेडिकलाइज्ड लोगों का मतलब नहीं। मेरा काम है समाज सेवा का, जो मुझे मेरा संविधान बताता है कैसे करना है, और मैं उस संविधान का प्रचार यहाँ पे कर रहा, और वही मेरे घर वापसी का मूल केंद्र है। आप समझिए जरा बात को।
स्वामी जी स्वामी जी आप।
तो आप अगर ये, आप अगर ये सोच करके आए हैं कि घर वापसी में स्वामी जी, ये 36 लोगों का घर वापसी संविधान के अनुसार से हो रहा है, पूरा लीगल प्रोसेस के साथ घर वापसी होगा। अभी आ, कल परसों, परसों हमारा आ, समीर खान का घर वापसी हुआ, उसका पूरा घर वापसी हमने प्रोसेस से करवाया, लीगल प्रोसेस।
वंदे मातरम, भारत माता की जय, जय हिंदू राष्ट्र। मेरे प्यारे सभी भाई और बहनों, यदि भारत का प्रत्येक एक हिंदू परिवार सिर्फ एक छूटे हुए बिछड़े हुए हमसे टूट गए, अपने रीति रिवाजों को भूल गए, उन बिछड़े लोगों को अगर गले लगा लेता है, उनकी घर वापसी करा देता है, तो भारत की समस्या का सभी मूल से नाश होगा और भारत एक सुख, शांति और वैभवशाली देश बन पाएगा। इसलिए मैं सभी भाइयों बहनों से विनम्र निवेदन करता हूं कि इस हमारे मिशन घर वापसी अभियान में सहयोग करें। एक एक परिवार हिंदुओं का, एक एक परिवार की घर वापसी के लिए लगे। भारत माता की जय, जय हिंदू राष्ट्र।